नई शुरुआत इंसान को जरूर डराती है, नई शुरुआत इंसान को जरूर डराती है, मगर ये याद रखना मुश्किलों के पार ही सफलता नजर आती है। मगर ये याद रखना मुश्किलों के पार ही सफलता नजर आती है। और सही संकल्प और दृढ़ निश्चय ही आपको उस सफलता के करीब ले जाता है और फिर सफलता हमारे कदम चूमती है। So hello my shimmering stars, today I Shaurya Grover welcome you all to this amazing platform of NCERT Wallah. And आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं lecture number third based on the chapter haloalkanes and haloarenes under our batch Sankalp batch. I hope so आपका संकल्प अभी तक मेंटेन्ड है और आप इसे फुलफिल भी कर रहे हैं। आप क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस कर रहे हैं, नोट्स भी रिवाइज कर रहे हैं और Lectures भी टाइमली देख रहे हैं। आई होप सो अभी तक जितना मैंने आपको पढ़ाया है आपने बहुत अच्छे से उसको समझा है, रात को सोने से पहले उसे रिवाइज किया है और सभी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस दोबारा से भी की है। तो इसी संकल्प को मेंटेन करते चलेंगे, organic chemistry को और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग बनाते चलेंगे। और आज हम देखने वाले हैं कि क्या-क्या टॉपिक्स आज हम कवर करेंगे। सो स्टूडेंट्स, आज के इस lecture में हमारा जो organic chemistry का बेसिक था, जो हमने इलेवेंथ क्लास से स्टडी करना था ना, वो भी फिनिश हो जाएगा। और जो ट्वेल्थ क्लास का initially haloalkanes and haloarenes जहां से स्टार्ट होता है, हम वो भी शुरुआत कर लेंगे। और हम वहां पर Classification भी पढ़ेंगे, IUPAC Nomenclature भी पढ़ेंगे haloalkanes और Haloarenes का। तो आज का lecture तो और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है और मैं आज आपको देने वाली हूँ कुछ क्वेश्चंस भी एज ए होमवर्क। सो चलिए चलते हैं और स्टार्ट करते हैं आज के इस lecture को with a beautiful and a wonderful smile. Smile जरूर होनी चाहिए lecture को स्टार्ट करने से पहले, राइट? ओके, चलिए अब हम शुरू करने जा रहे हैं स्टूडेंट सबसे पहले सेगमेंट की तरफ से। देखिए, अभी तक हमने प्रीवियस Lectures के अंदर कहाँ तक कवर करा था, हमने आइसोमेरिज्म तक कवर कर लिया था। आज हम शुरुआत करने जा रहे हैं GOC के बारे में, यानी कि जनरल organic chemistry के बारे में पढ़ेंगे, जो कि हमें जितना रिक्वायर्ड है मैं उतना आपको अच्छे से बताने वाली हूँ भी क्या ऑर्डर रहता है, क्या इलेक्ट्रोफाइल होता है, कौन सा न्यूक्लियोफाइल होता है, ये सब क्या चीजें हैं मैम। नाम तो बहुत बार सुना है, Carbocation, कार्बोअनाइन, फ्री रेडिकल, अरे डराते भी बहुत है मैम ये चीजें। हम जब क्वेश्चन देखते हैं ना तो वो जो पॉजिटिव चार्ज जो कार्बन पर होता है और स्टेबिलिटी ऑर्डर पूछ लेते हैं ना, भाई बहुत प्रॉब्लम आती है। आप बताओ कैसे करें, हम तो ऑर्गेनिक को देख कर ही डर जाते हैं। आप वो डर को रख दो साइड पे। देखो organic chemistry बहुत ही अच्छे से इन डिटेल कैसे स्टडी करनी है वो मैं बताने लगी हूँ आज के इस lecture में। GOC, GOC यानी कि जनरल organic chemistry, वो आपको एक रिएक्शन से कैसे पता चलेगी, ध्यान से देखिएगा। सारा कुछ बेस्ड है organic reaction के ऊपर। Organic chemistry is based on organic reactions, right? और organic रिएक्शंस कैसे टेक प्लेस करती है, क्या कभी सोचा आपने? मैं बताती हूँ कैसे होती है। आप कहोगे मैम बहुत सिंपल है, रिएक्टेंट रिएक्ट करेंगे, प्रोडक्ट बनाएंगे। ये तो बच्चों वाली कहानी हो गई जो अभी तक हम पढ़ते आ रहे थे। अब ध्यान से सुनना और ये समझना भी ये carbocation, carboanion, carbon free radical या इलेक्ट्रोफाइल, ये न्यूक्लियोफाइल, ये Attacking रिएजेंट, ये सब क्या है, ये इंडक्टिव इफेक्ट, ये क्यों आया, किस लिए आया, क्यों पढ़ रहे हैं हम, आज हम देखेंगे इसे, क्या नीड पड़ी इसकी, वो भी आज हम समझेंगे। तो देखना बहुत ही सिंपल है, बहुत सिंपल है। हमने क्या करना है, हमने सबस्ट्रेट लेना है। Substrate is basically our reactant जिसके ऊपर रिएक्शन हो रही है, ठीक है। अब देखो हमारे पास क्या है, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल सबस्ट्रेट है। अब क्या होने वाला है, इस पर आकर के एक रिएजेंट अटैक करेगा। अब जो अटैक करेगा उसे Attacking रिएजेंट कहेंगे। सिंपल कहानी, हमने एक सबस्ट्रेट लिया which is known as a reactant, जिसके ऊपर रिएक्शन हो रही है, और इसके ऊपर आकर के अटैक कौन करता है, एक Attacking रिएजेंट आकर के अटैक करता है, ठीक है। अब मैम जब उसने उसके ऊपर आकर के अटैक किया तो क्या बनेगा, बहुत सिंपल सी चीज है स्टूडेंट्स। यहाँ से आपको दो स्टेट्स देखने को मिलती है, या तो इंटरमीडिएट स्टेट बनती है या फिर ट्रांजिशन स्टेट बनती है। फिलहाल के लिए जितना हमें रिक्वायर्ड है मैं आपको ऊपर ऊपर से बता रही हूँ, भी इंटरमीडिएट स्टेट से मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगी। इसके अलावा या फिर इसके अलावा या फिर ट्रांजिशन स्टेट भी देखने को मिलती है, ठीक है। और ये दोनों ही फर्दर, चाहे इंटरमीडिएट बन रहा है या ट्रांजिशन स्टेट बन रही है, वो फर्दर हमें क्या देने वाले हैं, वो फर्दर हमें प्रोडक्ट ही देने वाले हैं। तो देखो बहुत सिंपल कहानी नहीं है, सीधा रिएक्टेंट से प्रोडक्ट नहीं बन रहा, बीच की कहानी तो आप मिस ही कर जाते हो। भी Attacking रिएजेंट आता है, वो हमारे सबस्ट्रेट पर अटैक करता है और फिर प्रोडक्ट बनता है। हम इस कहानी को तो भूल ही जाते हैं। लेकिन अब यहाँ ये समझना है भी ठीक है, ये रिएक्शन हमें समझ आ गई, सबस्ट्रेट है, Attacking रिएजेंट आया, उसने अटैक किया और प्रोडक्ट बना दिया, okay we are fine with it. But ये बताइए भी यहाँ ये है क्या क्या चीजें, ये सबस्ट्रेट में हम क्या देखने वाले हैं, what is our Attacking reagent, what is intermediate. आपने रोल तो बता दिया पर अब इनके बारे में भी बताओ। तो देखो ध्यान से सुनिएगा, जो भी हमारा सबस्ट्रेट होता है सारा खेल यहाँ पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी का होता है। देखो अगर आपके सबस्ट्रेट की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है तो जो Attacking रिएजेंट आएगा उसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम होगी। अगर आपके सबस्ट्रेट की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम है तो जो Attacking रिएजेंट आकर के अटैक करेगा उसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा होगी। इस तरह से स्टार्ट होता है। अब, अब आप कहोगे मैम ये इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कैसे पता चलेगी, तो ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी पता करने के लिए आते हैं इलेक्ट्रॉनिक फैक्टर्स, इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स आते हैं। तो वो जो इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स है वो हम स्टडी करते हैं इस कैटेगरी में। मतलब यहां पर हम क्या देखेंगे, यहां पर हम इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स को स्टडी करेंगे। किसको स्टडी करेंगे? इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स को। क्यों स्टडी करेंगे? क्योंकि हमें इलेक्ट्रॉन डेंसिटी के बारे में जानना है। हमें ये जानना है भी जी हमारी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम है, अगर कम होगी तो जो Attacking रिएजेंट हम वहां पर लेकर आएंगे वो ज्यादा का लेके आएंगे, अगर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा होगी जो, जो Attacking रिएजेंट आएगा वो क्या होगा, कम वाला होगा, है ना। तो हमें उसके लिए इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स का जानना जरूरी है, क्योंकि हमें सारा कॉन्सेप्ट जो है वो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी पे बेस्ड है और इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स की हेल्प से ही हम इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को बता पाएंगे। ठीक है, इतनी कहानी क्लियर हुई। अब ओके मैम Attacking Reagent आएगा, ठीक है मान लिया, अगर इसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम है तो ज्यादा वाला आएगा, लेकिन हमें क्या पता कौन सा Attacking Reagent आएगा। क्या Attacking Reagent की भी टाइप्स हैं? बिल्कुल टाइप्स हैं। Attacking Reagent भी स्टूडेंट्स दो टाइप्स का होता है। Attacking reagent can either be your electrophile, can either be your electrophile और it can either be your nucleophile. तो अब पता चला इलेक्ट्रोफाइल न्यूक्लियोफाइल कहाँ पे पढ़ते हैं और क्यों पढ़ते हैं। समझ आई कहानी? इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट की समझ आई? इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स में इफेक्ट्स हैं, परमानेंट इफेक्ट है, टेम्पररी इफेक्ट है। इसके अंदर हम पढ़ते हैं inductive effect, resonance effect, hyperconjucation, mesomeric, जो बड़े बड़ी आपने टर्म सुनी है वो सब इसके अंदर आती हैं, जिससे हमें इलेक्ट्रॉन डेंसिटी का पता चलेगा। और जब इलेक्ट्रॉन डेंसिटी का पता चलेगा तो हम उस अकॉर्डिंगली Attacking Reagent को लेकर आएंगे भी हमें कौन सा Attacking Reagent चाहिए। क्या हमें वहां पर इलेक्ट्रोफाइल चाहिए जो कि जाके अटैक करेगा सबस्ट्रेट पे, या हमें न्यूक्लियोफाइल चाहिए जो कि जाकर सबस्ट्रेट पर अटैक करेगा। तो यहाँ पर हमें उसके बारे में पता चलता है। अब बारी आती है, ठीक है आपने कहा इफेक्ट्स हम यहाँ देखेंगे, मतलब इंडक्टिव, रेजोनेंस, मीसोमेरिक और ये सब हम यहाँ देखेंगे, इलेक्ट्रोफाइल न्यूक्लियोफाइल यहाँ देखेंगे। लेकिन मैम एक और चीज रह गई, Carbocation, carbanion, carbon free radical, ये कहाँ देखेंगे? तो ये सभी होते हैं स्टूडेंट्स इंटरमीडिएट्स। तो इंटरमीडिएट्स किस की कैटेगरी में आप क्या देखोगे? तो इंटरमीडिएट्स की कैटेगरी में आप क्या देखने वाले हो? यहाँ आप देखने वाले हो Carbocation देखने वाले हो, यहाँ आप देखने वाले हो कार्बोअनायन, यहाँ आप देखने वाले हो कार्बन फ्री रेडिकल के बारे में। तो आप यहाँ पर इन सबको देखने वाले हो, किसमें? इंटरमीडिएट। और, और फाइनली इंटरमीडिएट ही तो प्रोडक्ट बनाते हैं। तो पता चला, पता चला पूरी की पूरी GOC कैसे बेस्ड है। ये पूरी फंडामेंटल organic chemistry है। देखो organic chemistry organic रिएक्शंस पे बेस्ड होती है, और ये एक organic reaction में ही सारी organic chemistry कैसे कंबाइन करके आपको दिखा दी गई है, चाहे वो इफेक्ट्स हो, चाहे वो Attacking Reagent हो या इंटरमीडिएट हो, सारा रोल इन सबका होता है। अब होता क्या है, जब ये रिएक्शन हो रही होती है तो एक सर्टन मीडियम में भी होती है, उस मीडियम को भी स्टडी करते हैं। But for your general knowledge sake हम इतना ही आज के लेक्चर में कवर करेंगे जितनी हमें रिक्वायरमेंट है। हम यहाँ से सारा कुछ ऑलमोस्ट कवर कर लेने वाले हैं। अब देखो स्टूडेंट्स, इतनी कहानी तो हमें समझ आ गई। Let us read it and move, because reading भी बहुत ज़रूरी होती है। ऐसा नहीं है अभी हम सिर्फ, अ, चीज़ों को समझ रहे हैं, हमें लिखना भी ज़रूरी है। जैसे मैं आपको बोल रही हूँ तो हो सकता है कुछ पॉइंट्स ऐसे हों, जैसे कि मैंने यहाँ पे बोला इसकी डेंसिटी बढ़ाओगे तो इसकी कम लेनी होगी, इसकी कम होगी तो ये ज़्यादा वाला आएगा। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें होती है जो आपको खुद से लिखनी होती है, और जब आप लिखते हो वो आपके दिमाग में खुद बैठता है। तो साथ साथ लिखो। अगर आपको लगता है भी मैम आपकी जो, अ, स्पीड है थोड़ी सी फास्ट हो रही है, प्लीज़ आप स्लो कर सकते हो, आपके पास ऑप्शन है, है ना, हमारे पास ऑप्शन होता है सेटिंग्स में, आप स्लो पे चला लो। अगर आपको लगता है नहीं बहुत स्लो है तो आप फास्ट कर सकते हो, तो you have that option. लेकिन साथ साथ लिखते चलो बच्चों, ठीक है। मैं आपको दो दो मिनट जरूर दूंगी यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेने का या लिखने का, because as said हमेशा आप लोग बोलते हो साइड पे हो जाया करो मैम लिखने के लिए, तो मुझे ये चीज याद है और मैं यहाँ पर लिख रही हूँ, ठीक है। चलें आगे बढ़े, देखें आगे क्या होने वाला है। बहुत छोटी छोटी चीजें लेके चलेंगे, एरोज लेके चलेंगे, कौन सी एरो क्या बताती है हमें ये भी समझना है। बहुत बेसिक बेसिक चीज उठा रही हूँ जिससे आपको ऑर्गेनिक के अंदर आप कुछ भी लिख रहे हो ना, आपको पता होगा इसका मीनिंग क्या है। जैसे अब आपको ये पता चल गया एक रिएक्शन का मीनिंग क्या होता है, उस रिएक्शन में क्या क्या टर्म्स यूज होती हैं, वैसे ही वैसे ही स्टूडेंट्स हम कहाँ आने वाला है, पहले एक बार इसको रीड कर लें फिर आगे चलें। In an organic reaction the reactant organic molecule known as substrate, ठीक है, ये रिएक्टेंट होता है मैंने कहा था, which reacts with an attacking reagent, जो एक Attacking Reagent के साथ रिएक्ट करेगा, leads to the formation of one or more intermediates, एक या एक से ज्यादा इंटरमीडिएट भी बन सकते हैं, and finally forms the product. इसे ही एक जनरल रिएक्शन कहते हैं जिसको उसने रिप्रेजेंट किया है। क्लियर हुआ? चलो अब आता है fission of a covalent bond. Fission क्या होता है, यानी कि ब्रेक करवाना किसी covalent bond को। एक covalent bond में, एक सिंगल बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? बेसिक चीज सी चीज है, एक बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन्स होंगे, नहीं पता तो अब पता चल गया। एक बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे मैम? एक बॉन्ड में हमारे पास दो इलेक्ट्रॉन्स होंगे, जिसको मैं डॉट से शो कर रही हूँ। अब ध्यान से कहानी को समझने की कोशिश करेंगे सभी। क्या है यहाँ पर देखिए, फिजन बेसिकली दो तरह की होती है, एक होती है होमोलिटिक फिजन, एक होती है heterolytic fission. Let me read it for you. Organic reaction usually involve making and breaking of covalent bond. Organic reaction में ज्यादातर क्या होता है, इस सबको छोड़ दो, देखो क्या होता है, रिएक्टेंट प्रोडक्ट बना रहे हैं ना, तो रिएक्टेंट के अंदर बॉन्ड टूटेंगे और प्रोडक्ट के अंदर बॉन्ड बनेंगे, तभी रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बनता है। जब रिएक्टेंट के बॉन्ड्स ब्रेक करते हैं और प्रोडक्ट के बॉन्ड फॉर्म होते हैं, तो बेसिकली organic reaction में क्या होता है, मेकिंग यानी कि प्रोडक्ट के बनने एंड ब्रेकिंग यानी कि रिएक्टेंट के बॉन्ड के टूटना होता है of covalent bond. The fission of the bond यानी कि जो ब्रेकेज होती है बॉन्ड की, वो दो तरीके से हो सकती है। पहली आती है हेट्रोलिटिक क्लीवेज या Heterolytic fission भी कह सकते हो, या फिर अनसिमेट्रिकल फिजन भी कहा जाता है। और दूसरी कैटेगरी आती है होमोलिटिक फिजन और सिमेट्रिकल फिजन। अब मैं यहाँ पर थोड़ी थोड़ी थ्योरी के लिख के लाई हूँ, क्योंकि आपको जो छोटी छोटी चीजें समझानी है वो मैं आपको यहाँ नोट करवाऊंगी, और जो उसकी बेसिक डेफिनेशन वगैरह है वो आप बाद में रीड करोगे, पहले आप समझोगे फिर हम इसको रीड करेंगे ना तो आपको खुद से समझ आएगा भी अच्छा ऐसे होता है ऐसे होता है। तो देखो पहले मैं बात करने जा रही हूँ होमोलिटिक की, क्योंकि ये सिंपल है, ये समझ आ गया तो हेट्रोलिटिक भी आराम से आ जाएगा। देखना, पहले मैं बात करने जा रही हूँ होमोलिटिक या होमोलाइटिक भी कह सकते हो फिजन की। फिजन का मतलब मैंने आपको बता दिया है ब्रेकेज है। होमो का मतलब क्या होता है, ध्यान से देखना, यहां पर आपको होमो देखने को मिल रहा है। होमो का मतलब होता है सेम।
होमो का मतलब क्या होता है? सेम होता है। अब देखना, मान लो मेरे पास क्या है, दो सेम एटम्स है, ए और ए, इन दोनों के बीच में बॉन्ड है। अभी बता के हटी हूँ, एक बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो मैं इनके इलेक्ट्रॉन्स को कुछ इस तरह से रिप्रेजेंट कर रही हूँ। समझ आई? मेरे पास दो सेम एटम है, उनके बीच में दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है। अब देखना क्या होगा, यहाँ मैंने आपको अब भी बोला, अभी यहाँ पर बॉन्ड ब्रेक होने वाले हैं, इतनी चीज हमें पता है, यहाँ पर ब्रेकेज होएगी बॉन्ड की, बॉन्ड टूटेगा। अब जब आपके पास सेम एटम होते हैं ना, तो ये दोनों इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, एक एक इलेक्ट्रॉन एक एक एटम के साथ चला जाता है। मतलब क्या करेगा, अब एक बॉन्ड पे दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, दोनों एक एक लेकर जा रहे हैं, तो यहाँ से इस तरह की एरो हमें देखने को मिलती है, इस तरह की एरो। देखो अब एरोज बहुत जरूरी हैं, जब भी हम ऐसी एरो रिप्रेजेंट करते हैं इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है एक इलेक्ट्रॉन मूव हो रहा है, एक इलेक्ट्रॉन मूव हो रहा है। देखो ठीक है, जब भी आप ऐसी एरो का यूज करोगे इसका मतलब है टू इलेक्ट्रॉन्स। ये देखो ये आपकी हाफ एरो है, ये पूरी नहीं है, ये पूरी है, ये हाफ एरो है। हाफ का मतलब एक इलेक्ट्रॉन, पूरे का मतलब दो इलेक्ट्रॉन्स जा रहे हैं। यहाँ इसका मतलब क्या हुआ, भी इस ए ने अपना ये इलेक्ट्रॉन ले लिया, इस ए ने अपना ये इलेक्ट्रॉन ले लिया। अब आप बॉन्ड ऐसे शो कर पाओगे, हो जाएगा, ऐसे शो कर दोगे। देखो ऐसे अगर मैं इसको ऐसे कर दूंगी तो ये मेरी पूरी एरो हो जाएगी ना, तो मैंने इसको हाफ एरो से शो किया है ऐसे करके, ठीक है। इसका मतलब एक इलेक्ट्रॉन है, इसका मतलब दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर होगा। सभी को क्लियर हुई इतनी सी चीज, छोटी सी चीज। एरोज यहाँ पर समझना जरूरी है क्योंकि ये छोटी छोटी चीजें होती है जो बच्चे भूल जाते हैं या बच्चे ध्यान ही नहीं देते हैं, वो सीधा रट्टा लगा लेते हैं होमोलिटिक का मतलब एक एक इलेक्ट्रॉन चलेगा। अरे चला तो गया, एरो तो शो करके दिखाओ, वहां पर सीधा तो नहीं लिख सकते ना अभी इलेक्ट्रॉन्स चले गए, एक एक लेके चला गया, आपको वहां पे ऐसे रिप्रेजेंट करना होगा। यहाँ पर अब देखो क्या होगा, ध्यान से देखना। एक एक इलेक्ट्रॉन जब ले जाता है तो जैसे ए पे एक इलेक्ट्रॉन आ गया, प्लस ए पे दूसरा इलेक्ट्रॉन आ गया। इन अदर वर्ड्स हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं ना, दो ए। अब जब एक एक इलेक्ट्रॉन होता है ना उसको फ्री रेडिकल कहते हैं। क्या कहते हैं? फ्री रेडिकल। जब एक एक इलेक्ट्रॉन होता है तो यहाँ से हमें क्या मिला? फ्री रेडिकल मिला। क्या मिला यहाँ से हमें? दो फ्री रेडिकल ऑब्टेन हो गए। क्लियर हुआ? ये होती है होमोलिटिक फिजन, जहां पर सिमिलर एटम्स में फिर से बोल रही हूँ सेम, यानी कि यहाँ पर आपके एटम्स क्या होंगे? सिमिलर एटम्स होंगे, इस चीज का ध्यान रखना, ठीक है जी। चलो सेकंड देखें, ग्रेट। सेकंड हमारे पास आती है हेट्रो, Heterolytic fission. अब हेट्रो का मतलब क्या होता है? देखो बट ऑब्वियस है, होमो का मतलब अगर सेम होता है तो हेट्रो का मतलब डिफरेंट होता है। जी हाँ बिल्कुल करेक्ट। हेट्रो का मतलब क्या होगा? हेट्रो का मतलब क्या होगा? हेट्रो का मतलब होगा मैम डिफरेंट, जहां पर हमें दो डिफरेंट एलिमेंट्स देखने को, दो डिफरेंट एटम्स या एलिमेंट्स देखने को मिलते हैं। केस लेते हैं ए बी का, यहाँ पर हमने सिंपल दो ए लिए थे। अब मान लो आपके पास क्या है, ए जो है वो बी से बॉन्डेड है, कुछ इस तरह का सिस्टम देखने को मिल रहा है। आपको पता है एक बॉन्ड पे कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं मैम? एक बॉन्ड पर होते हैं दो इलेक्ट्रॉन्स, पता है सभी को? जी मैम पता है। अब मैम ये बताओ, ये बताओ यहाँ पर ब्रेकेज कैसे होगी?
ब्रेकेज कैसे होगी इस बॉन्ड की, तो बहुत इंटरेस्टिंग चीज है यहाँ पर, बहुत इंटरेस्टिंग चीज है। यहाँ पर हमें इनकी ब्रेकेज करवाने के लिए हमें ये जानना होगा सबसे पहली चीज कि यहाँ पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी ज्यादा है। अरे रे मैम, इनऑर्गेनिक का कंसेप्ट ले आए आप तो ऑर्गेनिक में, अब वो तो हमने करी नहीं ढंग से, या हमें आती नहीं है, या जिनको आती है वो तो फटाफट इसको सॉल्व कर लेंगे। अब मैं हर बच्चे को लेके चल रही हूँ और मेरे दिमाग में वो बच्चा भी है जिसको नहीं समझ आ रहा भी व्हाट इज इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, या जिसने सुना हुआ है पर उसे याद नहीं है, ठीक है, या रिवाइज नहीं किया है। तो लेट मी टेल यू, और आपकी रिविजन को एक बार रिकैप देती हूँ, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है the tendency to attract shared pair of electron, the tendency to attract shared pair of electron. Pair of electron, pair का मतलब क्या होता है? पेयर का मतलब दो इलेक्ट्रॉन होता है। ऐसी टेंडेंसी किसी भी एक एटम की, अगर उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है तो वो दो इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा। अट्रैक्ट करने की टेंडेंसी को कहना। मान लो, मान लो मैं कहती हूं B B is more electronegative, electronegative को मैं ई एन से लिख रही हूं, ठीक है, देन ए। तो कैसे रिप्रेजेंट करूंगी इसको, इसी चीज को मैं कैसे शो करूंगी? ये ए है, ये मेरा बॉन्ड है, ये बी है। अब जब बी मेरा मुझे पता है मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो इलेक्ट्रॉन इसकी तरफ थोड़े से शिफ्ट हो जाएंगे। यहाँ पर ऐसा है ना, यहाँ शिफ्ट हो जाएंगे। जब मुझे ये पता चला भी बी की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है। यहाँ पर बताओ, वापस आ जाओ, होमोलिटिक में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का कोई फर्क आएगा? नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा मैम? सेम एटम है, यहाँ एटम अलग अलग लिए है ना, तभी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का फर्क आ रहा है। जब सेम एटम होते हैं तो there is no no electronegativity difference, no electronegativity difference. अब यहाँ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस आया, अब फिर से वापस आओ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की डेफिनेशन पे। The tendency to attract shared pair of electron. Electron पे कैसा चार्ज होता है ये तो सभी को पता है, नेगेटिव चार्ज होता है। गुड। अब इलेक्ट्रॉन पे अगर नेगेटिव चार्ज है और कोई एटम उसको अट्रैक्ट कर रहा है अपनी तरफ, तो उस एटम पे कैसा चार्ज आएगा? नेगेटिव आएगा ना, क्योंकि उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ रहा है, तो इसके ऊपर कैसा चार्ज आ जाएगा? नेगेटिव। और ये कैसा चार्ज आएगा? पार्शियल नेगेटिव, ऐसे करके ऐसे पार्शियल नेगेटिव। अच्छा, अब ये क्या होता है मैम, और आपने इसको ऐसे ही क्यों लिखा, और पार्शियल वर्ड का मतलब क्या होता है? देखो, जब तक बॉन्ड नहीं टूटेगा तब तक हम कहेंगे पार्शियल चार्ज, मतलब आधा चार्ज। जब बॉन्ड टूट जाएगा मतलब वो इलेक्ट्रॉन्स लेकर के चला गया। अभी इलेक्ट्रॉन लेकर के तो नहीं गया ना, इलेक्ट्रॉन उसकी तरफ अट्रैक्ट हुए हैं। समझो इस चीज को। अभी ये इलेक्ट्रॉन सिर्फ बी की तरफ अट्रैक्ट हुए, ये इलेक्ट्रॉन लेकर नहीं गया। जब ये इलेक्ट्रॉन लेकर के चला जाएगा ना, तो इस पे हम कह देंगे भी इस पे पूरा चार्ज आ गया। अब जब इलेक्ट्रॉन अभी भी उस ए के साथ शेयर हो रहे हैं, बट हाँ थोड़े से दूर है ए से, पर शेयर तो हो रहे हैं ना, तो यहाँ पर बी पर कैसा चार्ज आएगा? पार्शियल नेगेटिव चार्ज आएगा। पार्शियल आधा होता है, नेगेटिव क्यों आया? क्योंकि इलेक्ट्रॉन उसकी तरफ ज्यादा अट्रैक्टेड है। अच्छा, ये समझ आ गया मैम, ठीक है, इसको ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं, समझ लिया। अब मुझे बताओ, अगर बी पे कुछ चार्ज आ रहा है, ए पे भी तो आएगा, बिल्कुल आएगा। कौन सा चार्ज आएगा, सोचो सोचो सोचो। ए पर हमारा जो चार्ज आने वाला है स्टूडेंट्स को आएगा पार्शियल पॉजिटिव। क्यों भाई, अब ये भी बताओ ऐसा क्यों हुआ, इस बेचारे पे पार्शियल पॉजिटिव क्यों आया? देखो ध्यान से, इस चीज को भूल जाओ, सब भूल जाओ। ये देखो आप एक न्यूट्रल स्पीशीज हो, आपके पास पॉजिटिव भी है नेगेटिव भी है। न्यूट्रल का मतलब क्या होता है, इक्वल पॉजिटिव और नेगेटिव का होना, ठीक है। अब मान लो नेगेटिव आपसे दूर जा रहा है तो आपके पास क्या बचेगा, पॉजिटिव बचेगा। जब नेगेटिव चला गया then you are left with positive, समझे? न्यूट्रल का मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव इक्वल होना। भाई नेगेटिव चला गया, बचा तो पॉजिटिव ना। अब इस ए और बी में पहले क्या हो रहा था, पहले अगर हम इनकी सेम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी देखें तो दोनों में शेयर हो रहे थे इक्वली। अब जब मैंने ये कह दिया भी बी के पास इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है तो इलेक्ट्रॉन बी के पास चले गए। अब जब उससे दूर चले गए तो ए क्या हो गया, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो गया, मतलब कमी हो रही है ना उसके पास इलेक्ट्रॉन्स की, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स तो दूर जा रहे हैं। तो जब कमी हो जाती है, जब इलेक्ट्रॉन्स चला जाता है तो न्यूट्रल स्पीशीज के पास सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव बचता है, तो इसके पास पार्शियल पॉजिटिव आएगा। समझे? तभी समझे इस चीज को? सिंपल सी चीज थी, सिंपल सी चीज थी। चलो अब इसको समझाने से पहले ना मैं क्या चाहती हूँ, एक बार आप ये केस भी बना के दिखाओ मुझे। A is more electronegative than B, ये वाला केस बनाओ फटाफट, टाइम नहीं लगाना, फटाफट बनाओ। फिर आपको यहाँ पर क्लीवेज तो करें, हमने तो रिप्रेजेंट कर दिया, अभी बॉन्ड को तो ब्रेक ही नहीं किया ना। फटाफट बनाओ ये वाला केस, केस बनाओ, फिर दोनों साथ में करते हैं, ठीक है। जल्दी करिए, जल्दी करिए। <clears throat> ओके, ये ऐसे देखिएगा, ये ए है मान लो, ये बी है। अब मैंने बोला ए की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है तो ए की तरफ इलेक्ट्रॉन ज्यादा होंगे, ए पे कैसा आएगा पार्शियल नेगेटिव और बी पे कैसा आ जाएगा पार्शियल पॉजिटिव। ये खुद से लिख पा रहे हो सभी? खुद से लिख पाए सभी? गुड। अब बॉन्ड ब्रेकेज करवाएं? यस मैम करवाओ। कैसे होगा बॉन्ड ब्रेकेज? सिंपल सी बात है। देखो अब यहाँ पर जब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस आता है ना, तो अगर ये पार्शियल नेगेटिव है तो ये अपने इलेक्ट्रॉन्स लेकर के चला जाएगा। तो यहाँ पर मैंने पूरी एरो लगाई, पूरी एरो का मतलब क्या होता है, दो इलेक्ट्रॉन्स, मतलब जब बी अपने इलेक्ट्रॉन्स लेकर के चला गया तो उस पर कैसा चार्ज आ जाएगा, नेगेटिव, और साथ में क्या रिलीज हो जाएगा, ए पॉजिटिव। इस तरह से इस केस के लिए समझे, वो अपने दो इलेक्ट्रॉन्स लेकर के चला गया तो ए बेचारा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो गया। अब इन पे पूरा पूरा चार्ज आ गया, पहले आधा आधा चार्ज था क्योंकि बॉन्ड दोनों के बीच में अभी भी शेयर हो रहा था, इलेक्ट्रॉन्स तभी भी शेयर हो रहे थे, बट जैसे ही बॉन्ड तोड़ा तो वो अब पूरे पूरे चार्जेस ले जाएगा, अपना पूरे दो इलेक्ट्रॉन्स ले गया, ठीक है, तो उस पर पूरा नेगेटिव चार्ज आ गया। नेगेटिव चार्ज, फिर से एक और नई चीज सीखने को मिली, इस पे नेगेटिव चार्ज आने का मतलब, मतलब मैम ये हुआ भी, इसका मतलब कितने इलेक्ट्रॉन्स आए, दो इलेक्ट्रॉन्स आए। तो ये देखो छोटी छोटी चीजें हैं जो हमें पता ही नहीं होती और हम कर भी रहे होते हैं। यहाँ पर ये दो इलेक्ट्रॉन्स लेकर के गया, इसका मतलब क्या होता है, एरो का मतलब दो इलेक्ट्रॉन, ये दो ले गया इलेक्ट्रॉन, मतलब इसमें नेगेटिव पूरा चार्ज आ गया। पूरा चार्ज आने का मतलब उसमें दो इलेक्ट्रॉन है, पूरा चार्ज। अगर आप आधी एरो लगाओगे मतलब एक इलेक्ट्रॉन है, पूरी एरो लगाओगे दो इलेक्ट्रॉन है, मतलब नेगेटिव चार्ज का इन अदर वर्ड्स मतलब दो इलेक्ट्रॉन है। जी हाँ, तो कितनी छोटी सी चीज थी, पता चली, गुड। इसको लिखो, साइड हो रही हूँ मैं, फटाफट लिखो, अरे क्या हो गया, आई एम सॉरी। लिखो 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 फटाफट लिखो ताकि हम आगे बढ़े। <coughs> लिख लिया, स्क्रीनशॉट ले लिया करो, ठीक है, वरना ऐसे क्लास लंबी होती जाएगी ना। स्क्रीनशॉट ले लिया करो या पॉज कर लिया करो, बेस्ट ऑप्शन है। चलो अब इसी को रीड कर लेते हैं जो अभी मैंने आपको समझाया, आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। When a covalent bond between two atoms A and B breaks in such a way that both the electrons of the covalent bond, that is the shared pair, जो शेयर हो रहे हैं दोनों के बीच में, उसने क्या बोला, मैं यहाँ लिखती जाती हूँ देखो, when a covalent bond between A and B, ठीक है, breaks in such a way, ये इस तरह से ब्रेक होगा, किस तरह से ब्रेक होगा भी, जो दो इलेक्ट्रॉन्स है covalent bond के, ये दो इलेक्ट्रॉन्स यहाँ थे बेचारे के पास जो शेयर हो रहे थे, are taken away by one of the bonded atom। मान लो ये बी ले जाता है, एरो भी वाली है ना, बी ले जाता है, ये बनता है ना यहाँ से, है ना, बी ले जाता है। तो mode of bond cleavage is called heterolytic fission. इसे क्या कहते हैं, Heterolytic fission कहते हैं, जब कोई भी एक ले जाता है। ये किस केस में है, जब हमारी बी ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। अगर ए इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा तो ए पे नेगेटिव आएगा, बी पे पॉजिटिव आएगा, है ना। अब देखो, heterolytic fission is usually indicated by curved arrow, इस एरो से रिप्रेजेंट करते हैं, देखिए यहाँ पर यही एरो यूज हो रही है, which donates a two electron displacement, मतलब दो इलेक्ट्रॉन डिस्प्लेस हो रहे हैं। डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, मूवमेंट होना। नहीं समझ आती तो यहाँ लिख लो इसको, भूलोगे नहीं। मूवमेंट होना उसका, मूव कर रहे हैं वो एक जगह से दूसरी जगह पर, समझे? गुड। चलिए अच्छा, एक और इसी के केस में अगर मान लो मैं आपको कुछ ऐसा देती हूँ, carbon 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 fluorine. अच्छा मुझे यहाँ पे ना सिर्फ सिर्फ मुझे क्लीवेज मत करके दिखाओ, मुझे यहाँ पर ना सिर्फ यहाँ पर ब्रेकेज नहीं करके दिखानी, फिजन नहीं करके दिखानी, सिर्फ यहाँ पर पार्शियल और नेगेटिव चार्ज इंडिकेट करके दिखाओ। मैं आपको एक हिंट दे देती हूँ, fluorine is more electronegative than carbon. फटाफट से एक हिंट दे दिया है, fluorine is more electronegative than carbon. काम करके दिखाओ यहाँ पर कैसे हुआ, कैसे करना है यहाँ पे। देखो मैंने बोला फ्लोरीन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ये बॉन्ड इन दोनों के बीच का शेयर हो रहा है, इस पे कैसे हमारे इलेक्ट्रॉन्स मैम दो है तो वो फ्लोरीन की तरफ ज्यादा शिफ्टेड होंगे, मतलब फ्लोरीन पे नेगेटिव चार्ज क्यों, क्योंकि हमें पता है fluorine is more electronegative, fluorine सबसे ज्यादा होता है पीरियोडिक टेबल में इलेक्ट्रोनेगेटिव, नहीं पता ये भी बता दिया, इनऑर्गेनिक का कॉन्सेप्ट है। इलेक्ट्रोनेगेटिव की डेफिनेशन आपको पता है, tendency to attract shared pair of electrons. अच्छा इस पे पार्शियल नेगेटिव आए तो इस कार्बन पे कैसा आएगा, पार्शियल पॉजिटिव। आप समझना, एक छोटी सी कहानी है जो यहाँ समझाना चाहती हूँ मैं। क्या समझाना चाहती हूँ देखो, जब मैंने कार्बन ने कार्बन से इलेक्ट्रॉन्स दूर गए, कार्बन क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो जाएगा ना, एक न्यूट्रल स्पीशीज है जिसके पास पॉजिटिव नेगेटिव इक्वल अमाउंट में थे, नेगेटिव भाई सब दूर चला गया तो उसके पास क्या बचता है, पॉजिटिव बचता है, मतलब इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई ना तभी पॉजिटिव हुआ। अब इसकी इलेक्ट्रॉन की कमी को पूरी करने के लिए जो साथ वाला कार्बन है ना वो अपने इलेक्ट्रॉन्स हल्के हल्के उसकी तरफ शिफ्ट करेगा। ये क्या करेगा, ये क्या करेगा, यहाँ से ये इलेक्ट्रॉन्स हल्के हल्के इसको शिफ्ट करेगा। इस कार्बन ने फ्लोरीन को शिफ्ट किए, अब ये कार्बन इसको शिफ्ट करेगा, एक सेकेंड, एक एरो से पहले आप दिखा देते हैं। तो इस कार्बन ने इसको दिए, इसकी तरफ शिफ्ट करे क्योंकि वो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव था। अब ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो गया तो साथ वाले कार्बन ने क्या किया, थोड़े से इलेक्ट्रॉन उसकी तरफ शिफ्ट कर दिए इस बॉन्ड के, जिसके कारण अब इस ये क्या हो गया, ये ये इलेक्ट्रॉन नेगेटिव, ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो गया। ये बेचारा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हुआ था फ्लोरीन की वजह से। अब ये वाला क्या करेगा, इसको हल्का हल्का शिफ्ट करेगा तो खुद भी तो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो जाएगा। जब ये खुद इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होगा तो देखना अब इसके पीछे वाला कार्बन क्या करेगा, वो भी इसको इलेक्ट्रॉन देने की कोशिश करेगा अपने साथ जो बॉन्ड में शेयर हो रहे थे, ताकि चलो थोड़ा सा उसकी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी कम की जा सके। पर ये भी तो खुद भी तो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो जाएगा, चलो कोई बात नहीं। अब इसके पीछे वाला कार्बन भी क्या करेगा, वो भी इसको इलेक्ट्रॉन देगा, तो वो भी क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट। तो आप कहोगे मैम ये कब तक चलता रहेगा ऐसा प्रोसेस, तो ये अप टू फोर कार्बन एटम्स चलता है, up to four carbon atoms observe किया जाता है। ये छोटी सी चीजें हैं जो आपको पता होनी चाहिए, बहुत बेसिक चीजें हैं बट पता होनी चाहिए। अब एक और एग्जाम्पल यहाँ पर लेती हूँ जो मैं चाहती हूँ भी आप खुद से करके देखें, क्योंकि इनका ना आगे कहीं ना कहीं यूज आएगा, तो वहां पर अगर आपने पहले पढ़ा हुआ है ना तो इजी हो जाएगा आपको, एटलीस्ट एरोज लगानी आ जाएंगी, आपको मूवमेंट करनी आ जाएगी, इलेक्ट्रॉन्स इधर उधर देने लग जाओगे, नेगेटिव पॉजिटिव चार्ज किस पे कैसे अराइज करता है वो पता चल जाएगा। जब ये छोटी छोटी चीजें पता चलती है ना तो organic chemistry में जो भारी भरकम रिएक्शंस आप देखते हो ना चैप्टर में, वो याद नहीं करता कोई, वो याद हो जाती है। और वो याद कैसे होती है, क्योंकि आपको बेसिक कॉन्सेप्ट पता है, है ना, इसलिए। अब चलो यहाँ पर आओ, अगर मान लो मैं ऐसे कोई केस दूं आपको, ऐसा मान लो कोई केस है, ठीक है। अब बत-, अब यहाँ पर भी मैं चाहती हूँ सिर्फ चार्जेस बना के दिखाओ, सिर्फ चार्जेस बना कर दिखाओ। तो आप कहोगे बहुत सिंपल है मैम, फ्लोरीन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है तो इस पे partial negative, partial negative, partial negative. अब यहाँ देखो एक ही कार्बन है जो बेचारा अपने बॉन्ड के जो इलेक्ट्रॉन्स है ना वो इसको दे रहा है, फ्लोरीन फ्लोरीन फ्लोरीन, ये बहुत ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो जाएगा बेचारा। लेकिन इसको बैलेंस करने के लिए क्या होगा, पीछे वाले क्या करेंगे, इसको थोड़े से इलेक्ट्रॉन्स इसके इस बॉन्ड के, आप कहोगे कार्बन के पास इलेक्ट्रॉन कहाँ से है, कई बच्चे ये भी पूछेंगे, अरे मैं यहाँ इस बॉन्ड की बात कर रही हूँ, कहाँ गया, सॉरी मैं इस बॉन्ड की बात कर रही हूँ, इस बॉन्ड की बात कर रही हूँ, इस बॉन्ड पे जो दो इलेक्ट्रॉन शेयर हो रहे हैं ना वो थोड़े से शिफ्ट हो जाएंगे, खुद के पास कोई नए इलेक्ट्रॉन नहीं आ रहे, वही बॉन्ड के दो इलेक्ट्रॉन थोड़े थोड़े शिफ्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पर देखो जी क्या होगा, अब ये थोड़े थोड़े जब शिफ्ट हो जाएंगे ना तो ये ऐसे, सॉरी हाँ ये ऐसे शिफ्ट हो जाएगा। अब इसके पीछे वाला ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो गया तो ये इसको दे देगा। तो मैंने अभी बताया कि कब तक चलता है, चार कार्बन एटम तक चलता है, है ना। तो इस तरह से आपको सिर्फ चार्जेस बनाने आने चाहिए, क्योंकि जब आप इफेक्ट पढ़ते हो ना तो हम ये छोटी छोटी चीजें का ध्यान रखते हैं। अब जैसे कि मैंने आपको बोला, अब हम ये तो पढ़ रहे हैं, वापस आए यहाँ कहानी पे। यहाँ मैंने बोला हमें इलेक्ट्रॉन डेंसिटी के बारे में पता चलवाना है भी, सबस्ट्रेट में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी का अगर पता चल गया ना तो Attacking Reagent की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कौन सी लेनी है ताकि वो अटैक करवाए, वो हो जाएगा हेल्प। मतलब यहाँ ये देखना है ज्यादा किसमें होगी कम किसमें होगी, तो उससे हेल्प मिलती है। चलो यहाँ से देखते हैं ज्यादा किसमें होगी कम किसमें होगी। देखो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी का पहला ऑर्डर जो याद नहीं करना, समझना है। अगर याद कर रहे हो ना तो भाई दोबारा से लेक्चर शुरू कर लो, स्टार्टिंग से दोबारा से सुनना शुरू कर दो। याद नहीं करना, समझोगे अब जो कहूंगी। आपके पास है ए नेगेटिव, ए और ए पॉजिटिव। ध्यान से सुनना, एक न्यूट्रल स्पीशीज है जिसके पास इक्वल पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज है, तो उसका चार्ज आप शो नहीं करते। एक स्पीशीज है जिसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है, अभी बता के हटी हूँ, नेगेटिव चार्ज का मतलब क्या होता है, दो इलेक्ट्रॉन का होना, और पॉजिटिव चार्ज का मतलब क्या होता है, इलेक्ट्रॉन की कमी होना। इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या होती है, अब इसको समझना। इलेक्ट्रॉन डेंसिटी मतलब जहां पर इलेक्ट्रॉन ज्यादा प्रेजेंट है। अब मुझे बताओ ए नेगेटिव, ए और ए पॉजिटिव में से इलेक्ट्रॉन ज्यादा कहाँ होंगे? बहुत सिंपल सी चीजें बताओ। आप कहोगे मैम नेगेटिव चार्ज उसके ऊपर प्रेजेंट है, है ना, नेगेटिव चार्ज प्रेजेंट है तो मैम दो इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है, बिल्कुल दो इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है, मतलब मैम उसके पास तो इलेक्ट्रॉन है जी है, मतलब इसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा। अच्छा अब बताओ ए और ए पॉजिटिव में से किसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा? ए पॉजिटिव तो बेचारा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, खाली है, इलेक्ट्रॉन ही नहीं है। समझे? दोबारा समझेंगे। न्यूट्रल स्पीशीज क्या होती है, जिसके पास पॉजिटिव नेगेटिव दोनों है। भाई नेगेटिव चला गया, सिर्फ पॉजिटिव है, और न्यूट्रल वाले को ले लो, ये तो हो गया पॉजिटिव वाला जिसके पास सिर्फ पॉजिटिव है नेगेटिव नहीं है। न्यूट्रल पे आ जाओ, न्यूट्रल पे पॉजिटिव भी है नेगेटिव भी है, तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, इलेक्ट्रॉन का होना, इलेक्ट्रॉन कहाँ पर है, न्यूट्रल में तो है ना एटलीस्ट, ए पॉजिटिव में नहीं है बट इसमें तो है ना, तो इसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इससे ज्यादा होगी। तो ये ऑर्डर समझ आ गया सभी को, आ गया सभी को। तो पहला चीज पता चली इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कैसे पता करते हैं, पता चली, समझ आई कहानी यहाँ तक की, फिजन की समझ आई, रिएक्शन समझ आई, कुछ भी नहीं है ना ऑर्गेनिक, समझोगे ना तो सब पॉसिबल है, सब पॉसिबल है। ये सब यहाँ होता है बच्चों, यहाँ पता है अगर हम ठान लेते हैं ना भी यार मुश्किल है, नहीं हो सकता, नहीं कर पाएंगे, बस फिर हम ठान ही लेते हैं, फिर हम घबरा के बैठ जाते हैं। हम उसके पीछे एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पांच दिन ऐसे वेस्ट कर देते हैं, हमें पता नहीं चलता। और पता है कब ध्यान आता है पढ़ना, जब पेपर आ रहा होता है। और जब पेपर के टाइम पे पता है कई बच्चों के साथ ऐसा होता है, वैसे वो घबराते रहते हैं, सारा टाइम घबराते रहते हैं, अरे मुश्किल है मुश्किल है। पेपर के टाइम पे जब पढ़ने बैठते हैं और एक घंटा बचा होता है ना, उस एक घंटे में ना ऐसे टॉपिक्स निकालेंगे, कैसे पॉसिबल होता है ये, क्योंकि ये यहाँ होता है, यहाँ होता है। उस टाइम पे, पेपर के टाइम पे आपके दिमाग में चल रहा होता है एक घंटा है, नहीं पढ़ा तो भाई फेल हो जाऊंगा, पता है ना इस चीज का, तब आपके दिमाग में प्रेशर होता है, नहीं किया तो गए काम से। और वैसे वैसे आप क्या सोचते रहते हो, अभी टाइम पड़ा है, कर लेंगे कर लेंगे, लेकिन ध्यान दीजिए, जाग जाइए बच्चों, जाग जाइए। हम कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, हम क्यों तैयारी कर रहे हैं ये भी ध्यान रखिए। हम किसी भी कंपटीशन को सिंपली रोज पढ़ पढ़ के, लर्न करके, क्वेश्चन करके अचीव नहीं कर सकते जब तक कि हमने हमारा गोल, हमारा ड्रीम ना सेट किया हो। हमारा ड्रीम कुछ बनना है, कुछ बनना है, और वो बनने का ही जुनून हमें ना काम करवाता है।
वही जुनून हमें रोज उठाता है और कहता है यार मुश्किल है ना तो भी कर, मुश्किल है तो भी कर। क्यों? क्योंकि मुझे अपने आप को बदलना है, मुझे वो सिचुएशन लेके आनी है अभी यस मैंने करके दिखाया, मुझे किसी और को प्रूव नहीं करना, मुझे किसे प्रूव करना है? अपने आप को। अगर आपके मन में स्टूडेंट्स ये चीज नहीं जाग रही ना तो जगाओ इसको, टाइम वेस्ट मत करो, टाइम वापस नहीं आता, टाइम वापस नहीं आता। एक वो बच्चा आप ले लो जो सिंपल एग्जाम के टाइम पर जाकर तैयार कर रहा है, और एक बच्चा वो ले लो जो डेली थोड़ा थोड़ा ही सही कोशिश तो कर रहा है। मैं बता रही हूँ, अगर आपको नहीं होती, आपको डिफिकल्ट लगती है पढ़ाई, डिफिकल्ट लग रहा है कोई भी सब्जेक्ट, किसने कहा है भी पूरा चैप्टर एक दिन में पढ़ लो, या किसने कहा है भी छह छह चैप्टर एक दिन में उठा लो? नहीं यार, आधा घंटा उठाओ, दस मिनट उठाओ, पंद्रह मिनट उठाओ, बस। शुरुआत हमेशा स्लो स्टेप से करो, देखना आप बड़े स्टेप तक खुद तक पहुंचोगे। समझ रहे हो? घबराना नहीं, अपने ड्रीम को अपने दिमाग में रोज सुबह उठते ही बोलना है, ये एफर्मेशन खुद को देनी है भी I will do this, I can do this because I want to become something in life. और मुझे करना है, मुझे करना है, मुझे अपने आप को प्राउड फील कराना है, पहली चीज। उसके बाद जब मैं खुद को प्राउड फील करवा लूंगा ना, तो मेरे पेरेंट्स, मेरे टीचर्स ऑटोमेटिकली प्राउड फील करेंगे। Your best best decision is भी आपने खुद के लिए कुछ करना है, और खुद के लिए करना, लोगों को प्रूव करने के लिए हमने कुछ नहीं करना होता, खुद को करना होता है। अभी देख, मैं पहले नहीं पढ़ सकता था, अब मैं कर पा रहा हूँ, ये चेंज लेकर आना है। और देखो सब समझ रहे हो, अब समझ आ रही है, ये क्वेश्चन खुद से कर रहे हो, और मुझे पता है कई बच्चों ने इसको खुद से यहाँ पर चार्जेस लगाए होंगे मेरे बिना बताए। ये ना एक आप वो थे, अगर आपको ये दे देती तो आप कहते अरे बाप रे ये क्या है, हमसे नहीं होता, और आप कर रहे हो ना, तो करोगे तो हो जाएगा, करो, अच्छे से करो, ठीक है। चले आगे चलिए, अब होमोलिटिक क्लेवेज देखते हैं। हेट्रोलिटिक का बता दिया ना मैंने आपको। होमोलिटिक में क्या है, if a covalent bond breaks in such a way that each atom takes away one electron of the shared pair. जैसे ये था, ये इस तरह से टूटता है, भी इसके अंदर जो एक एक इलेक्ट्रॉन है ये अपने अपने इलेक्ट्रॉन लेकर के चले जाते हैं। इसका मतलब क्या होता है, वन इलेक्ट्रॉन, एरो का मतलब बता दिया ना, जब ये अपने अपने एक इलेक्ट्रॉन ऐसे लेकर के चले जाएंगे तो कुछ ऐसे दिखेंगे। It is called homolytic और सिमेट्रिकल Fission. सिमेट्रिकल क्यों? क्योंकि सिमेट्री है ना, ए ए है दोनों तरफ, इस वजह से। Homolytic fission is usually indicated by fish arrow. अब ना यहाँ पर ना गड़बड़ की हुई है, इसको सही कर लो। इसको फिश, इस, इस एरो को ना फिश एरो कहते हैं, ये ऐसे आएगा, इस एरो को क्या कहते हैं, फिश एरो कहते हैं, which denotes one electron displacement. यहाँ किसकी मूवमेंट होती है, एक इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट होती है। सभी को क्लियर हुई ये कहानी, अब समझ आई ये चीज। चलो अब देखते हैं आगे हमारा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट क्या आता है। अब आता है टाइप्स ऑफ Attacking Reagents. देखो अब हमने बेसिक चीज समझी, बॉन्ड्स कैसे तोड़ने हैं। अब हम पहले Attacking Reagent के बारे में जानते हैं। Attacking Reagent वो होता है जो आकर के अटैक करेगा। अटैक किस बेसिस पर आकर करेगा? इलेक्ट्रॉन डेंसिटी के बेसिस पर आकर करेगा। अब दो जने आकर के अटैक कर सकते हैं, एक होता है इलेक्ट्रोफाइल अटैक करने वाला, एक होता है न्यूक्लियोफाइल जो आकर के अटैक करेगा, ठीक है। Attacking Reagent को हम क्लासीफाई करते हैं as electrophiles and as nucleophiles, इन दोनों बेसिस पे क्लासीफाई करते हैं, ठीक है। अब हम वन बाय वन करके इनको देखते हैं, लेकिन उससे पहले एक ब्रीफ इंट्रो दे देती हूँ। इलेक्ट्रोफाइल, इलेक्ट्रोफाइल क्या होता है? इलेक्ट्रो क्या होता है बताओ? इलेक्ट्रो क्या होता है बताओ? इलेक्ट्रो होता है इलेक्ट्रॉन, खुद से बता रहे हो, देख के बता सकते हो। इलेक्ट्रो का मतलब इलेक्ट्रॉन। फाइल मैं बता देती हूँ क्या होता है। आपने पढ़ा होगा हाइड्रोफिलिक, हाइड्रोफोबिक, टेंथ क्लास में शायद आपने सोप के अंदर पढ़ा होगा, सोप टॉपिक में हाइड्रोफिलिक हाइड्रोफोबिक। जब आपने मिसल फॉर्मेशन पढ़ी थी, आप कहोगे नहीं मैम तब हमने ना अच्छे से नहीं पढ़ा था। कोई नहीं, वो कौन सा हम रिपीट कर रहे हैं, वो यहाँ यूज नहीं होने वाला। मैं वहां पे एक वर्ड फाइल जो इस्तेमाल किया था ना, वो याद करा रही हूँ। ये पहले सुना हुआ है आपने, कोई नई चीज नहीं है, सुना हुआ है, लेकिन तब शायद ध्यान नहीं दिया। अब बता देती हूँ। फाइल का मतलब होता है लविंग, फाइल का मतलब होता है लविंग। अब एक और वर्ड होता है फोबिक, ये भी आपने तभी पढ़ा था मिसल फॉर्मेशन में ही, या जब सोप के टाइम पे हमने देखा था ना, हाइड्रोफिलिक हाइड्रोफोबिक। फोबिक का मतलब होता है जो हेट करता है, जो डरता है, ठीक है, हेटिंग। ये क्या होता है? लविंग, ये होता है हेटिंग। फाइल का मतलब लविंग, फोबिक का मतलब हेटिंग। अब देखो, फोबिक का मतलब डर होता है, अब फिलिक का मतलब क्या होगा? जो अट्रैक्ट होगा। अब इलेक्ट्रॉन लविंग का मतलब क्या है? जो इलेक्ट्रॉन की तरफ अट्रैक्ट होगा। इलेक्ट्रोफाइल क्या, इलेक्ट्रोफाइल का मतलब क्या हुआ? इलेक्ट्रॉन लविंग स्पीशीज। क्या मतलब हुआ? इलेक्ट्रॉन लविंग स्पीशीज मैम इसका मतलब हुआ, ठीक है जी। अब मुझे न्यूक्लियोफाइल का भी मतलब बताओ, अब मुझे न्यूक्लियोफाइल का भी मतलब बताइए मैम। न्यूक्लियो का मतलब होता है न्यूक्लियस, देख के बता सकते हैं, बिल्कुल सही। अच्छा, फाइल का मतलब क्या होता है मैम? लविंग होता है, अभी आपने बताया, ठीक है जी। अब ऐसी स्पीशीज जो न्यूक्लियस लविंग होती है, मतलब न्यूक्लियस मतलब पॉजिटिवली चार्ज स्पीशीज लविंग होती है, ठीक है। न्यूक्लियस मतलब न्यूक्लियस किसका बना होता है? नहीं पता, प्रोटॉन और न्यूक्लियर न्यूट्रॉन्स का बना होता है। इलेक्ट्रॉन्स तो रिवॉल्व करते हैं ना, पता है ना इतना। तो न्यूक्लियस क्या हुआ? Positively charge species, nucleus loving, ये क्या होगा? ये होगा न्यूक्लियस लविंग स्पीशीज। अब एक चीज और, बच्चे कहाँ गलती करते हैं पहले वो बताऊंगी, फिर आपको बताऊंगी भी आप गलती नहीं करेंगे। इलेक्ट्रोफाइल वो ये सोच लेते हैं भी इलेक्ट्रोफाइल है तो इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव चार्ज, इसको वो पता क्या सोचते हैं, इसको पता कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, इसको ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे भी इलेक्ट्रॉन के ऊपर नेगेटिव चार्ज। गलत, बिल्कुल गलत, सरासर गलत। क्यों गलत? आप सिर्फ इलेक्ट्रो के बेसिस पे उसको नहीं लिख सकते, पूरा नाम पढ़ो, इलेक्ट्रोफाइल, इलेक्ट्रॉन लविंग। दोबारा बोल रही हूँ, बच्चे क्या गलती करते हैं, वो सोचते हैं इलेक्ट्रो लिखा है इलेक्ट्रॉन है मतलब नेगेटिव चार्ज आएगा, रिप्रेजेंट ऐसे कर देते हैं, गलत है ये, ये इलेक्ट्रॉन को रिप्रेजेंट आप ऐसे करते हो, आप ये इलेक्ट्रॉन की रिप्रेजेंटेशन है, लेकिन इलेक्ट्रोफाइल की ये नहीं है रिप्रेजेंटेशन। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रो के साथ फाइल वर्ड जुड़ गया। फाइल का मतलब क्या होता है? लविंग होता है। इलेक्ट्रॉन के पास कौन जाएगा? क्या इलेक्ट्रॉन के पास नेगेटिवली चार्ज स्पीशीज जाएगी? समझो इस चीज को। अब आपके जो गुड विशेस होते हैं, जो वेल विशेस होते हैं, आपके जो पेरेंट्स हैं, आपके जो बेस्ट फ्रेंड्स हैं, या आपके जो रिलेटिव्स हैं जो कि गुड विशेस हैं, जो आपको ब्लेसिंग्स देते हैं, आपके ग्रैंडफादर ग्रैंड मदर है, ब्रदर है, सिस्टर है, जो आपका भला चाहते हैं, आप उनके पास जाकर के अपनी प्रॉब्लम्स डिस्कस करोगे या उस इंसान के पास जाकर डिस्कस करोगे जो आपको डीमोटिवेट करता है? सोचो, आप कहोगे मैम हम पागल थोड़ी है उसके पास जाएंगे जो हमें डीमोटिवेट कर रहा है, हम, हम पहले ही डीमोटिवेटेड है, अरे उसके पास जाएंगे तो और डीमोटिवेट हो जाएंगे, है ना। तो ध्यान से समझना, डीमोटिवेटेड इंसान नेगेटिव है, जो आपके लिए अच्छा नहीं चाहता, वो नेगेटिवली चार्ज स्पीशीज है। आप ऑलरेडी डीमोटिवेटेड हो, आप ऑलरेडी नेगेटिव चार्ज होते जा रहे हो, टेंशन लेते जा रहे हो, घबराते जा रहे हो, क्या आप नेगेटिव के पास जाओगे? नहीं जाओगे। Negative negative will always repel each other, वो एक दूसरे को रिपेल करेंगे। समझाने के लिए बता रही हूँ, जनरल एग्जाम्पल दे रही हूँ, कोई इसको इस पे अप्लाई ऐसे नहीं करना, सिर्फ समझना। कभी भी नेगेटिवली चार्ज स्पीशीज आपको पॉजिटिविटी नहीं दे सकती है, ठीक है। तो नेगेटिव, अगर आप नेगेटिव होते जा रहे हो, नेगेटिव के पास जाओगे तो रिपल्शन मिलेगी। और यदि आप पॉजिटिवली चार्ज के पास जाते हो, आप अपने ग्रैंड पेरेंट्स के पास जाके बात कीजिए, पेरेंट्स से जाकर के बात कीजिए, अपनी बड़ी सिस्टर, अपने बड़े ब्रदर, इन सबसे जाकर बात कीजिए, या छोटे ब्रदर सिस्टर भी बहुत ज़्यादा मोटिवेशन देते हैं, है ना, उनके पास जाकर के बात कीजिए। आप देखेंगे भी you will heal yourself, आपको पॉजिटिविटी मिलेगी। वो लोग कहेंगे यार मुझे भरोसा है तेरे पे, ठीक है। आपके पेरेंट्स कहेंगे भी मुझे बेटा बेटी आप पे भरोसा है, तू कर सकता है, तू कर लेगा। कहते हैं ना हमारे पेरेंट्स, कहते हैं ना घबराते क्यों हो, पढ़ाई तो है, कर लोगे, है ना। तो वो आपको क्या दे रहे हैं, वो आपको पॉजिटिविटी दे रहे हैं ना, वो खुद पॉजिटिव है इन नेचर, तो हमें पॉजिटिविटी मिलती है ना जब हम डीमोटिवेटेड होते हैं। तो यानी कि पॉजिटिव और नेगेटिव एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं, नेगेटिव नेगेटिव रिपेल कर रहे हैं। आप नेगेटिव हो रहे हो तो पॉजिटिव की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हो, ये समझ के चलना, कहीं वैसे कंपेयर करने लग जाओ, ठीक है। तो कहने का ये मतलब है नेगेटिव नेगेटिव रिपेल करेगा, पॉजिटिव पॉजिटिव अट्रैक्ट करेगा। इलेक्ट्रोफाइल, इलेक्ट्रॉन लविंग मतलब नेगेटिव चार्ज लविंग। अब नेगेटिव चार्ज के पास नेगेटिवली चार्ज स्पीशीज लविंग कौन सी होगी, जो खुद क्या है, पॉजिटिव है, वही नेगेटिवली चार्ज लविंग होगी। यहाँ पर देखो न्यूक्लियोफाइल, अब न्यूक्लियोफाइल, न्यूक्लियोफाइल हमारे जो पेरेंट्स है वो सब हैं। कैसे? Nucleo, nucleus loving, nucleus loving मतलब क्या होता है, positively charge loving. Positively charge loving कौन होगा, जो भाई खुद डीमोटिवेटेड है ना, वही पॉजिटिव के पास जाएगा। जो खुद डीमोटिवेटेड है वही पॉजिटिव। इसको समझ लो, ये ऑटोमेटिकली समझ आ जाएगा। न्यूक्लियोफाइल का मतलब जो खुद डीमोटिवेटेड है पॉजिटिव के पास जाएगा। अब डीमोटिवेटेड जो है वो नेगेटिव है, तो नेगेटिव पॉजिटिव के पास जाएगा, है ना। यानी कि, यानी कि न्यूक्लियस लविंग मतलब पॉजिटिवली चार्ज के पास जाना। पॉजिटिवली के पास कौन जाएगा, जो नेगेटिव खुद है वही पॉजिटिव के पास अप्रोच कर रहा है, भी मुझे भी पॉजिटिव दे दे यार, थोड़ा सा मुझे भी पॉजिटिविटी प्रोवाइड कर दो, समझाने के लिए बता रही हूँ, फिर से बोल रही हूँ, इस पे अप्लाई मत करना, सिर्फ डेफिनेशन याद करने के लिए भी इसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं वो समझा रही हूँ। Nucleophile nucleus loving, negatively charge ही पॉजिटिव के पास पहुंचेगा, क्योंकि पॉजिटिव पॉजिटिव या नेगेटिव नेगेटिव रिपेल करेंगे, सिर्फ पॉजिटिव और नेगेटिव अट्रैक्ट करेंगे। पॉजिटिव पॉजिटिव, अब अब आप पता क्या कहोगे, मैम पॉजिटिव पॉजिटिव रिपेल करेंगे, मतलब दो पॉजिटिव इंसान रिपेल करेंगे? नहीं, वही बात बोल रही हूँ, यहाँ रिप्रेजेंट करने के लिए समझा रही हूँ, ठीक है। तो देखो इस पॉजिटिव के पास नेगेटिव आया ना, तो मतलब जो भी स्पीशीज यहाँ पर होगी उस पर नेगेटिव चार्ज होगा, that is going to be your nucleophile, ठीक है। इन अदर वर्ड्स अगर आपको इसको न्यूक्लियोफाइल के टर्म्स में लिखना है तो ये एन यू नेगेटिव की तरह रिप्रेजेंट किया जाता है, मतलब न्यूक्लियोफाइल क्या कैसे रिप्रेजेंट किया जाएगा, नेगेटिव, जो खुद क्या होगा, जो न्यूक्लियस लविंग होगा, पॉजिटिव लविंग होगा। इलेक्ट्रोफाइल देख लेते हैं। अब ये क्या होता है, इलेक्ट्रॉन लविंग, मतलब नेगेटिव से जो अट्रैक्शन शो करे, तो पॉजिटिव करेगा, ऑपोजिट वाला करेगा, मतलब कि ये ऐसा होगा, ठीक है, समझे इस चीज को, हो जाएगा, ये सिंपल है, ठीक है। अब यहाँ पर रीड करते हैं, चलिए। इलेक्ट्रोफाइल क्या होता है? A reagent that takes away an electron pair is called electrophile. ऐसा रिएजेंट जो इलेक्ट्रॉन को लेकर चला जाता है, क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रोफाइल का मतलब क्या होता है, इलेक्ट्रॉन लविंग, इसको इलेक्ट्रॉन्स की जरूरत होती है, इस वजह से। They are, they are positively charged और न्यूट्रल स्पीशीज। अभी बताया ना, ये खुद कैसे होते हैं, ये खुद पॉजिटिव होते हैं तभी तो इलेक्ट्रॉन के पास जाएंगे ना। ये खुद कैसे होते हैं, पॉजिटिवली होते हैं या फिर न्यूट्रल भी हो सकते हैं। अब आप कहोगे न्यूट्रल कैसे हो सकते हैं, आपने तो कहा था न्यूट्रल में पॉजिटिव और नेगेटिव इक्वल होते हैं, बट होते हैं, कई न्यूट्रल भी होते हैं, ठीक है। Which are deficient of electron, ऐसे न्यूट्रल जिसमें इलेक्ट्रॉन की कमी है, ठीक है। इलेक्ट्रोफाइल मतलब इलेक्ट्रॉन लविंग, तो ये इलेक्ट्रॉन उनके अपन खींचते हैं अपनी तरफ, ठीक है। And can accept a pair of electron, वो अपने तरफ इलेक्ट्रॉन को खींचेंगे, ठीक है जी। They are also called electron loving कहा जाता है, मतलब फिलिक, या फिर इलेक्ट्रॉन सीकिंग स्पीशीज, जो इलेक्ट्रॉन को सीक करते हैं, अपने पास बुलाते हैं। अब क्या क्या एग्जाम्पल्स हो सकते हैं, ठीक है, इसके एग्जाम्पल्स अब बहुत सिंपल से एग्जाम्पल, अब जैसे एन ए पॉजिटिव ले लो, ये क्या है, ये एक इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम करता है। ए एल प्लस थ्री ले लो, ये भी इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम करता है। एच पॉजिटिव ले लो, ये भी इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम करता है। तो ये कुछ इलेक्ट्रोफाइल के एग्जाम्पल हो जाएंगे। अब आप देखते हैं न्यूक्लियोफाइल क्या होते हैं, न्यूक्लियोफाइल के क्या क्या एग्जाम्पल्स हो सकते हैं। न्यूक्लियोफाइल का मतलब होता है न्यूक्लियस लविंग स्पीशीज, यानी कि पॉजिटिव चार्ज लविंग स्पीशीज, मतलब जिसके ऊपर खुद पे नेगेटिव है वही पॉजिटिव की तरफ अट्रैक्ट होगा। देखो, a reagent that brings an electron pair is called nucleophile, जो क्या करता है, एक इलेक्ट्रॉन पेयर जिसकी तरफ आए, जिसकी तरफ आए, खुद पॉजिटिव है तभी तो उसकी तरफ इलेक्ट्रॉन पेयर आएगा, है ना, ठीक है। These reagents contain an atom having unshared और लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। अब यहाँ पर देखो, इनके पास यूजुअली क्या होता है, अनशेयर्ड या लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। बेसिकली खुद कैसे होते हैं, ऐसे होते हैं, क्योंकि ये न्यूक्लियस लविंग होते हैं। न्यूक्लियस लविंग होते हैं, पॉजिटिवली चार्ज होते हैं ना, इसीलिए इनको, इनके पास कौन आता है, नेगेटिव वाला आता है, तो उसको नेगेटिव से रिप्रेजेंट करते हैं।
हाँ, इनके पास इलेक्ट्रो, ये क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन पेयर को लेते हैं। क्यों? क्योंकि ये न्यूक्लियोफाइल है। ये क्या है, न्यूक्लियस लविंग स्पीशीज, और न्यूक्लियस लविंग स्पीशीज वही होती हैं जो खुद क्या हो नेगेटिव हो, तभी वो पॉजिटिव की तरफ अट्रैक्ट फील करेंगी, है ना। दे, सॉरी, अच्छा एक चीज यहाँ देखना, यहाँ पर लिखा है टेक्स अवे, ये दूर लेके जाता है electrophile, it takes away an electron pair, क्योंकि इलेक्ट्रोफाइल का मतलब इलेक्ट्रॉन लविंग है, तो ये इलेक्ट्रॉन को दूर लेकर जाएगा, जबकि यहाँ पर न्यूक्लियोफाइल में इट ब्रिंग्स एन इलेक्ट्रोफाइल आएगा, ठीक है। इन छोटी छोटी चीजों का ध्यान रखिएगा। A nucleophile is electron rich, ये इलेक्ट्रॉन रिच होते हैं, ठीक है जी, and seeks electron deficient sites, example nucleus loving, nucleus loving होते हैं, ये न्यूक्लियस सीकिंग होते हैं, ठीक है। According to, according to Lewis concept of acid and base, nucleophile behaves as Lewis bases. ये छोटी छोटी चीजें इनको छोड़ दो, जितना समझाया उतना काफी है आपके लिए, ठीक है। अब इसके कुछ एग्जाम्पल्स, जैसे कि H2O। अब H2O क्यों एग्जाम्पल लिया, क्योंकि ऑक्सीजन पे क्या होते हैं, lone pair of electrons. Oxygen पे क्या होते हैं, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। मैंने अभी बताया न्यूक्लियोफाइल क्या होते हैं, न्यूक्लियस लविंग स्पीशीज होते हैं। न्यूक्लियस लविंग यानी कि पॉजिटिवली चार्ज लविंग, और पॉजिटिवली चार्ज लविंग कौन से होंगे, जिनके ऊपर नेगेटिवली चार्ज आएगा। अब नेगेटिवली चार्ज का आने का मतलब क्या हुआ, नेगेटिव का मतलब तो दो इलेक्ट्रॉन्स ना, दो इलेक्ट्रॉन्स को लोन पेयर भी कहते हैं, ठीक है। जब भी आपको दो इलेक्ट्रॉन साथ में देखने को मिल जाए ना, इसका मतलब लोन पेयर होता है, एलपी से लिख रही हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, मतलब ये किसकी तरह काम करेगा, न्यूक्लियोफाइल की तरफ काम करेगा, जो कि न्यू, न्यूक्लियस लविंग है, क्योंकि इसके पास इलेक्ट्रॉन्स है, नेगेटिव चार्ज है, तो ये पॉजिटिव की तरफ अट्रैक्ट होगा, ठीक है। ऐसे ही एफ नेगेटिव, इसके पास इलेक्ट्रॉन्स है तो ये किसकी तरफ अट्रैक्ट होगा, पॉजिटिव की तरफ, और पॉजिटिव की तरफ कौन अट्रैक्ट होता है, जो न्यूक्लियोफाइल होता है। ऐसे ही एग्जाम्पल लेते हैं NH3 का। NH3 जिसके पास क्या है, इलेक्ट्रॉन्स है। अब इलेक्ट्रॉन्स खुद के पास है तो ये पॉजिटिव के पास जाएगा ना, मतलब ये किसकी तरह काम करेगा, न्यूक्लियोफाइल की तरह। तभी यहाँ पे लिखा था वो इलेक्ट्रॉन रिच होता है, क्यों, क्योंकि उसके ऊपर खुद के ऊपर अगर इलेक्ट्रॉन्स है, नेगेटिव चार्ज है, तभी वो पॉजिटिव के पास पहुंचेगा ना, ठीक है जी। ऐसे ही है Cl नेगेटिव, इसके ऊपर नेगेटिव का मतलब क्या होता है, दो इलेक्ट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स हैं तभी तो पॉजिटिव की तरफ जाएगा। क्लियर हुआ, अच्छे से हुआ। ऐसे ही Br नेगेटिव ले लो, ये सारे किसकी तरह काम करेंगे, न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेंगे। अब आपको समझ आ गया what is electrophile, nucleophile, attacking reagent की कहानी समझ आ गई। चलिए अब सबस्ट्रेट के बारे में जानते हैं। Attacking रिएजेंट समझ लिया, सबस्ट्रेट जानते हैं। सबस्ट्रेट देखो कैसे होगा। सबस्ट्रेट को जानने के लिए, मतलब इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को जानने के लिए हम करने वाले हैं electron displacement in covalent bond. Electron की मूवमेंट हम दिखाने वाले हैं। Electron displacement का मतलब क्या होता है, इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट होता है। अब देखना, अब यहाँ पे बहुत सिंपल सी चीजों का हमें छोटी छोटी चीजों का क्या क्या ध्यान रखना है। अगर आप देखो, इसको रीड करके दिखाती हूँ। Organic compounds mainly consist of covalent bond, हमें पता है। The electron pair in these covalent bond may undergo displacement either of their own or under the influence of other species or in the presence of attacking reagent. वो कहता है जब भी आपको कोई सबस्ट्रेट दिया जाता है वहां पर इलेक्ट्रॉन्स की मूवमेंट देखने को मिलती है। अब वो मूवमेंट किस कारण देखने को मिलती है? वो मूवमेंट इलेक्ट्रॉन डेंसिटी की वजह से देखने को मिलती है। और वो कैसे इन्फ्लुएंस होती है, मतलब मूवमेंट कैसे शुरू होगी, कैसे स्टार्ट होगी, वो स्टार्ट होगी या तो आप Attacking रिएजेंट उसके पास ले आओ, मतलब अगर आप इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जिसकी ज्यादा है उस Attacking रिएजेंट को लेकर आ रहे हो तो जो आपका सबस्ट्रेट है वो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी उसकी कम होती है, वो रिएक्ट करता है। अगर लेस इलेक्ट्रॉन डेंसिटी वाले को लेकर आ रहे हो तो मोर वाला अट्रैक्ट करता है। तो मतलब वहां पर इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट शुरू होने लग जाती है। और इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट यानी कि बॉन्ड्स की फिजन मैंने आपको ऑलरेडी बताई है, अब आपको बताऊंगी किस तरह से अब मूवमेंट होती है वो भी समझेंगे, ठीक है। The types of electron displacements are generally noticed in the mechanism. हम ज़्यादातर ना जो ये डिस्प्लेसमेंट है अभी कैसे होता है ये mechanism में पढ़ते हैं, जो कि अभी हमें नहीं चाहिए, जब जो चाहिए होगा मैं आपको बताऊंगी। अब मैं आपको बता दूं ये जो इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्लेसमेंट होती है ना, इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्लेसमेंट जो इफेक्ट्स होते हैं ये कितनी तरह के होते हैं। अब मैं आपको बता दूं ये जो इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्लेसमेंट इफेक्ट्स होते हैं ना स्टूडेंट्स, ये दो तरह के होते हैं। एक हमारा होता है परमानेंट इफेक्ट, एक कौन सा होता है, एक होता है परमानेंट इफेक्ट, और दूसरा कौन सा होता है मैम, दूसरा जी होता है टेम्पररी इफेक्ट। दूसरा कौन सा होता है, दूसरा होता है टेम्परेरी इफेक्ट। परमानेंट इफेक्ट जो लॉन्ग लास्टिंग होता है, टेम्परेरी जो कुछ टाइम पीरियड के लिए होता है। टेम्परेरी इफेक्ट तभी अकर करता है जब Attacking रिएजेंट को आप पास लेके आ रहे हो। अगर आपने Attacking रिएजेंट को हटा दिया ना तो ये इफेक्ट रुक जाएगा, ठीक है। टेम्परेरी मतलब कुछ समय तक। मैं एक मिनट ग्लास पानी का भी लूँ, आप लोग भी ले लीजिए, थोड़ा हाइड्रेटेड रहना चाहिए एज यूजुअल मैं आपको हमेशा बोलती हूँ, ठीक है जी। Have a glass of water, keep a glass of water with yourselves. Shall we start? Okay. तो जैसे कि मैंने आप सभी को कहा, इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्लेसमेंट इफेक्ट्स दो तरह के होते हैं, एक होता है परमानेंट इफेक्ट, एक होता है टेम्परेरी इफेक्ट। परमानेंट इफेक्ट का मतलब क्या होता है, जो लॉन्ग लास्टिंग होता है। टेम्परेरी इफेक्ट का मतलब होता है जो कुछ समय तक होता है। Attacking रिएजेंट हम पढ़ चुके हैं, जब आप Attacking रिएजेंट को लेकर आओगे जितनी देर के लिए उतनी देर के लिए जो इफेक्ट लास्ट करता है वो टेम्परेरी होता है। जैसे ही हटाते जाओगे वो इफेक्ट रुक जाएगा, वो टेम्परेरी कहलाएगा। क्लियर? अब परमानेंट और टेम्परेरी कितनी तरह के होते हैं हमें ये भी पता होना चाहिए। परमानेंट इफेक्ट में हम सबसे पहले देखेंगे इंडक्टिव इफेक्ट। परमानेंट इफेक्ट में हम जो सबसे पहले देखते हैं इंडक्टिव इफेक्ट होता है इसमें, और हम पढ़ते हैं Hyperconjucation, और क्या पढ़ते हैं, Hyperconjucation पढ़ते हैं। और मैम कौन सा पढ़ते हैं, और पढ़ते हैं Resonance रेजोनेंस और मीजोमेरिक इफेक्ट भी कहते हैं इसको। बताऊंगी रेजोनेंस और मीजोमेरिक इफेक्ट में बहुत हल्का सा डिफरेंस होता है, और मैं आपको बताऊं आधे से ज़्यादा बच्चों को वो डिफरेंस पता ही नहीं होता है। तो आज आपको बहुत अच्छी चीज़ें पता चलने वाली है, क्योंकि देखो हम बहुत बेसिक से चल रहे हैं ना, तो मैं हर एक चीज़ कवर करती जा रही हूँ और आपको कहीं ना कहीं आगे जाकर बहुत हेल्प करने वाला है, क्योंकि आपको छोटी छोटी चीज़ें, इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट, एरोज कैसे चलानी है, कौन सी एरो क्या रिप्रेजेंट करती है, एक बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन है, उसका शिफ्ट कैसे होता है, चार्ज कैसे आप पार्शियल नेगेटिव बना देते हो, पॉजिटिव बनाते हो, छोटी छोटी चीज़ें ही ना अगर आती हैं तो organic chemistry कुछ मुश्किल नहीं है बच्चों। आगे रिएक्शंस कुछ भी नहीं है, क्योंकि अब आपको पता चलने लग गया ना कैसे मूवमेंट करवानी है। अब जब मैं आपको इफेक्ट्स करवा दूंगी, आगे जाके आप पढ़ोगे ना मेरे साथ, तो आप ये जानोगे भी हम खुद से इलेक्ट्रॉन्स को एक जगह से दूसरी जगह सेंड कर रहे हैं, मतलब लाइक डबल बॉन्ड वाले इलेक्ट्रॉन्स हैं, एक एटम से दूसरे एटम में भेज रहे हैं और प्रोडक्ट भी बन रहा है। मतलब याद नहीं करना पड़ रहा, सिर्फ रिएक्टेंट हमें दे दो, हम आगे की कहानी खुद से कर लेंगे। ऐसी ऐसी चीजें हम सीखेंगे, तो पॉजिटिव रहो, हो जाएगा हो जाएगा, ठीक है। आ जाओ वापस से। तो मैंने आपको बोला परमानेंट इफेक्ट जो होते हैं तीन तरह के होते हैं, inductive effect, hyperconjugation and the third one is resonance या मीजोमेरिक इफेक्ट। आप में से कई बच्चे रेजोनेंस के बारे में तो जानते हो, रेजोनेंस इफेक्ट के बारे में भी जानते हो, लेकिन एक बहुत छोटी सी डिस्टिंक्शन है, छोटा सा डिफरेंस है रेजोनेंस और मीजोमेरिक इफेक्ट में, जो बहुत चंद बच्चों को पता होता है, जो आज हम कवर करेंगे। साथ ही साथ टेम्परेरी इफेक्ट में हम क्या देखते हैं, यहाँ पर आता है इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट, जो कब अकर करेगा, जो तभी अकर करेगा जब Attacking Reagent होगा। जैसे ही Attacking Reagent हटा दोगे जी, ये इफेक्ट रुक जाएगा, ठीक है जी। चले स्टार्ट करें। ओके, तो स्टार्ट करने जा रहे हैं हम सबसे पहले इफेक्ट से, जिसको हम कहते हैं इंडक्टिव इफेक्ट। इंडक्टिव इफेक्ट, ठीक है, इसकी शुरुआत करने जा रहे हैं। तो मैं चाहती हूँ इंडक्टिव इफेक्ट को पढ़ने से पहले हमें इंडक्टिव इफेक्ट में ना एक टर्म के बारे में पता चलेगा, जिसे Carbocation कहा जाता है। तो पहले Carbocation को पढ़ते हैं। अब आप कहोगे मैम ये तो आपने अभी बताया था ना स्टार्टिंग में, intermediate carbocation, carbanion, carbon free radical. जी हाँ, तो Carbocation और कार्बोएनाइन पहले जानते हैं क्योंकि उसका यूज कहीं ना कहीं इंडक्टिव में है। तो अगर आपको पता होगा ना तो वो कहानी भी ईजी हो जाएगी। चलो अब Carbocation देखें। जी हाँ, अच्छा एक और चीज मैं पहले बता दूं आप सभी को, ऐसा ना हो कई बच्चे क्या होते हैं, कई बच्चे कहते हैं नहीं लेक्चर थोड़ा लंबा हो गया, हम थक गए हैं, थोड़ी देर बाद कर लेंगे। देखो अगर थक गए हो ना तो मेरी रिकमेंडेशन मानो, वीडियो को पॉज करके 10 मिनट का ब्रेक ले लो, लेकिन उससे ज्यादा नहीं। अगर आप बच्चे जिस टाइम पर लेक्चर आपको दिया जा रहा है आप उस टाइम पर नहीं देखते हो, या चलो आप जब पढ़ रहे हो, मान लो आपने लेक्चर अब शुरू किया फॉर एग्जाम्पल, आप अभी उसको पूरा नहीं करते हो और आप सोचते हो चलो 4 घंटे बाद मैं फिर कर लूंगा, अब मैं बहुत ज्यादा थक गया हूँ, सो जाता हूँ थोड़ी देर। नहीं, फिर ना जो आप पढ़ रहे हो, जो आपका एक फ्लो बन रहा है ना, वो टूट जाता है। अगर आपने ब्रेक लेना है, इफ यू फील एग्जॉस्टेड भी थोड़ी देर रेस्ट ले लेते हैं, बहुत लंबा लेक्चर हो रहा है, तो पता क्या करो, बहुत अच्छा तरीका है, पानी पियो, एक ग्लास पानी पियो, विंडो ओपन करो। ये मैं हर स्टूडेंट को बोलती हूँ जो भी मुझसे पूछते हैं ना, भी मैम हम थोड़ा डीमोटिवेटेड फील करते हैं या हम थक जाते हैं जल्दी या नींद आने लग जाती है, क्या करें, हम सुबह अर्ली मॉर्निंग उठते हैं तो जितना पढ़ते हैं उससे ज़्यादा तो हम नींदों में ही होते हैं। तो बेस्ट भी पता क्या होता है, जब आप थक जाते हो, थकावट से निकलने का ऑप्शन है, अपनी विंडो खोलो या आप अपने टेरेस पे जाकर बैठो, if you have a garden, सामने आपके आसपास कोई पार्क है वहाँ जाकर के बैठो, अपना पूरा दस पंद्रह मिनट अपने आप को दो। वहाँ बैठोगे तो आप फ्रेश एयर जब लोगे ना स्टूडेंट, जब आप नेचर के कॉन्टैक्ट में आओगे ना, I will tell you it is the best healer. आपको बहुत रिलैक्स मिलेगा, बहुत relax. Rather than opening your TV, rather than opening your mobile phones and just looking at here and there and scrolling down here where, उसको छोड़ दो, उसे छोड़ दो। बेस्ट वे आपको रिलैक्स करना है, आपको अपने आप को बर्डन नहीं देना है। टीवी देखने से फिर से आपकी आंखों पे इफेक्ट पड़ेगा, दिमाग पे इफेक्ट पड़ेगा, थक जाओगे, बहुत थक जाओगे, ठीक है। या मैं कहूँ टीवी देख रहे हो आप, देखी जा रहे हो, देखी जा रहे हो, अच्छा मान लो कुछ बहुत उसके अंदर इंटरेस्टिंग आ रहा है तो चलो इंटरेस्ट बन जाता है, फिर तो पढ़ाई भूल जाओ। और मान लो अगर इंटरेस्ट नहीं बन रहा है, कुछ ऐसे ही चल रहा है, तो सिर दर्द होने लग जाता है। तो बेस्ट वे क्या है, या तो अपने पेरेंट्स से बातें करो, ठीक है, किचन में जाओ, मम्मी की हेल्प करो, दीदी की हेल्प करो, दीदी से पूछो या ब्रदर से पूछो कोई पढ़ाई में वो क्या कर रहे हैं, ऐसे डिस्कशन करो, रैंडम बात करो। लेकिन थोड़ी रैंडम बात करने के बाद अपने आप को टाइम दो, विंडो खोलो, बाहर नहीं जा सकते, घर से बाहर नहीं जाते हो, ठीक है, विंडो खोलो, बैठे हो, थोड़े इधर उधर देखो, लोगों को ऑब्जर्व करो, just look at here and there, बस ऐसे ही बैठो। अगर कोई नहीं भी जा रहा, कोई क्रॉस भी नहीं कर रहा, just look at around the buildings, around the trees and here, बहुत हेल्प मिलने वाली है। लेकिन please don't skip your lectures, don't see half of the lecture and उसको कभी मैं बाद में बाकी का देख लूँ, ये मत करो अपने साथ प्लीज़, वरना उसका कोई फायदा नहीं है लेक्चर का, वरना तुम्हें दोबारा से लेक्चर देखना पड़ जाएगा और वो बहुत एग्जॉस्टिंग हो जाता है। तो प्लीज़ लेक्चर पूरा देखना, थक गए हो पाँच मिनट ब्रेक ले लो, पानी पी लो, ठीक है, यही हम कर सकते हैं ना, क्योंकि हमें भाई अच्छे से पढ़ना है, पढ़ना बहुत ज़रूरी है, है ना। Carbocation की बात करते हैं। Carbocation क्या होता है, जब कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आता है ना तो उसको Carbocation कहते हैं, ठीक है। तो ये Carbocation का कुछ स्ट्रक्चर्स होता है जहां पर तीन सिग्मा बॉन्ड बनते हैं, ठीक है, और वेकेंट ऑर्बिटल होता है, वो Carbocation होता है। जब कार्बन के ऊपर कैसा चार्ज है, पॉजिटिवली चार्ज है। अब जब तीन सिग्मा बॉन्ड बने, अब आप हाइब्रिडाइजेशन बता सकते हो, मैंने आपको पहले लेक्चर में हाइब्रिडाइजेशन करवाई थी। हाइब्रिडाइजेशन किस पे डिपेंड करती है, याद करें जी मैम, याद करते हैं। हाइब्रिडाइजेशन किस पे डिपेंड करती है? हाइब्रिडाइजेशन सिग्मा बॉन्ड्स पे डिपेंड करती है, मतलब सिंगल बॉन्ड पे डिपेंड करती है, और लोन पेयर पे डिपेंड करती है, बस पाई बॉन्ड पे नहीं करती ना, ठीक है। कितने सिग्मा बन रहे हैं? वन टू थ्री, थ्री बन रहे हैं, तो क्या हाइब्रिडाइजेशन होती थी? एस पी टू। फोर पे क्या होती थी? एस पी थ्री। टू पे क्या होती थी? एस पी, याद आया बिल्कुल। तो यहाँ कितने सिग्मा बॉन्ड बन रहे हैं? थ्री सिग्मा बॉन्ड बन रहे हैं ना, तो हाइब्रिडाइजेशन क्या होगी? sp2 होगी। अच्छा, अब इसकी अगर हाइब्रिडाइजेशन sp2 है और Carbocation का मैं आपको स्ट्रक्चर बता दूं, होता है ट्राइगोनल प्लेनर। क्या स्ट्रक्चर होता है? ट्राइगोनल प्लेनर इसका स्ट्रक्चर होता है। अब देखना, यहां आपसे ना मैं इलेक्ट्रॉन की बात करती हूँ। देखो इट्स एक आपको पता है एक सिग्मा बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन, और यहाँ पे आपको पता होगा ना ये ए से जुड़ा है, मान लो बी से, सी से, किसी से भी जुड़ा हुआ है। मैं पूछती हूँ इस कार्बन के कितने इलेक्ट्रॉन्स है इसके पास, तो आप कहोगे मैम देखो इस बॉन्ड में ना एक बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, आई ना छोटी छोटी चीजें काम में, ठीक है। इस बॉन्ड में कितना होता है? दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, चार हो गए मैम, पांच हो गए, छह हो गए मैम, सिक्स इलेक्ट्रॉन्स है, बता दिया, गुड, ठीक है। अच्छा, अब इस कार्बन पे कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं? सिक्स इलेक्ट्रॉन्स है। अब मैं आपको एक छोटी सी कहानी और बताती हूँ। आठ इलेक्ट्रॉन्स जब भी होंगे ना तो ऑक्टेट कंप्लीट हो जाता है और वो कंपाउंड स्टेबल हो जाता है। लेकिन यहाँ कितने इलेक्ट्रॉन है? छह इलेक्ट्रॉन है, दो इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई ना, तो ये क्या हो गया मैम? ये हो गया इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज। क्या हो गया मैम ये? मैम ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज हो गई हमारी, बिल्कुल सही बच्चा लोग। अगर ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज है, इलेक्ट्रॉन की कमी है, तो ये क्या होगा? अनस्टेबल। स्टेबिलिटी कब आएगी? जब ये एट इलेक्ट्रॉन सिस्टम बनेगा, ठीक है। अनस्टेबल है तो अब इसको स्टेबल करने के लिए क्या चाहिए? अब इसको स्टेबल करने के लिए हम दो तरह के इफेक्ट्स पढ़ते हैं, प्लस आई और माइनस आई। इसको स्टेबिलिटी प्रदान करने के लिए दो तरह के इफेक्ट पढ़ेंगे, प्लस आई और माइनस आई, जिन्हें क्या कहा जाता है? जिन्हें कहा जाता है types of inductive effect. I am really sorry, मैं फिर से रेड पेन यूज कर बैठी हूँ, लेकिन मैं आपको बात बताऊं, लेक्चर नंबर टू में भी एक बच्चे ने दोबारा मैसेज लिखा था मैं रेड पेन यूज कर लो <laughs> ठीक है, तो चलो उस बच्चे के लिए हमने इतना सा रेड पेन दोबारा से यूज कर लिया, but I will prefer not to use it again, sorry, okay. चलिए अब चलते हैं आगे। इतना पता चल गया Carbocation का, जितना हमें नॉलेज चाहिए थी ना उतना हमने बता लिया है, इससे ज़्यादा हमें इसकी इतनी एक्सेस में नॉलेज की ज़रूरत नहीं है। अब देखो, अब आपको मैं थोड़ी थोड़ी कहानी बताना चाहती हूँ, थोड़ी थोड़ी कहानी बताना चाहती हूँ with respect to your inductive effect. One second, okay. तो हमने Carbocation का बेसिक बेसिक नॉलेज नॉलेज ले लिया था। अब मैं ना आपको इंडक्टिव इफेक्ट के बारे में तो बताऊंगी बताऊंगी, साथ में मैं आपको Carbocation की स्टेबिलिटी के बारे में बताना चाहती हूँ। Carbocation की स्टेबिलिटी का ऑर्डर होता है जो बार बार आपसे पूछा जाएगा। क्या ऑर्डर होता है स्टेबिलिटी का? ये ऑर्डर होता है three degree is more stable than two degree, then is more stable than one degree, and then is your methyl group, that is the C H three group. अब इसको मिथाइल ग्रुप लिख दो, फिर मैं आपको बताती हूँ।
कैसे? पहले थ्री डिग्री बना के दिखाती हूँ। थ्री डिग्री का मतलब क्या होता है? जब कार्बन तीन कार्बन से जुड़ा होता है, जब कार्बन तीन कार्बन से जुड़ा होगा। अब मैं वैलेंसी पूरी करने के लिए हाइड्रोजन साथ ही लगा रही हूँ। इस पे क्या हो, पॉजिटिवली चार्ज, तभी Carbocation बनता है ना, ठीक है। ये ज्यादा स्टेबल होता है एज कंपेयर टू जब कार्बन के साथ दो कार्बन जुड़े हो, जब वो क्या बनाए, टू डिग्री, ठीक है। अब आप देखो कार्बन ने दो बॉन्ड बनाए हैं, वैसे भी ये तीन सिग्मा बॉन्ड बनाता है ना Carbocation, मतलब एक हाइड्रोजन यहाँ होगा, ठीक है। ये टू डिग्री हो गया। अच्छा, वन डिग्री का मतलब जब कार्बन एक ही कार्बन से फर्दर अटैच्ड हो, तो ये हमारा क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, ये हो जाएगा वन डिग्री। अब आता है मिथाइल। मिथाइल मतलब कार्बन पे क्या है, तीनों ही हाइड्रोजन है और Carbocation है तो उस पर कैसे चार्ज है, पॉजिटिव। ये ऑर्डर बच्चा लोग आपको याद रखना है। बी जो सेकंड थ्री डिग्री Carbocation है वो ज़्यादा स्टेबल होता है, फिर वन डिग्री, फिर टू डिग्री, फिर वन डिग्री और लास्ट में हमारा मिथाइल। पहले इस ऑर्डर को नोट डाउन कर लीजिए, <clears throat> पहले इस ऑर्डर को स्टूडेंट्स नोट डाउन कर लीजिए। चलिए अब मैं बताती हूँ ऐसा क्यों हुआ। ये हम इंडक्टिव इफेक्ट के बेसिस पे समझते हैं कैसे। लेट मी सी, ऐसे हो सकता है क्या? ओके, चलो हम इसको, चलो कोई बात नहीं, इधर ही लिख लेते हैं नेक्स्ट पेज पे, हम्म यही लिख देते हैं, ठीक है। अब देखो इंडक्टिव इफेक्ट क्या होता है। इंडक्टिव इफेक्ट क्या होता है students? Inductive effect basically distance dependent effect होता है। क्या होता है ये? Distance distance dependent dependent effect होता है। अब इसमें आपको ना किन चीज़ों का ध्यान रखना होता है, बेसिकली ये दो तरह का होता है। इसमें क्या होता है, एक प्लस आई होता है, एक माइनस आई होता है। क्या होता है, it is of two types. एक होता है हमारा प्लस आई इफेक्ट और एक होता है हमारा माइनस आई इफेक्ट। जब भी स्टूडेंट्स हम प्लस आई इफेक्ट की बात करते हैं ना, तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन को हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन देना होता है। यहाँ क्या होता है, इलेक्ट्रॉन देना होता है, और इधर नेगेटिव में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन लेना होता है, ठीक है। हाँ जी, तो प्लस आई इफेक्ट कहाँ पर होगा, जहाँ इलेक्ट्रॉन्स दिए जाते हैं, और माइनस आई कहाँ होता है, जहाँ इलेक्ट्रॉन्स लिए जाते हैं। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे, यहाँ देखोगे तो इस Carbocation को ये जो है मिथाइल ग्रुप, ये क्या कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं। जब ये इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं तो मतलब ये कैसा इफेक्ट शो करते हैं, प्लस आई इफेक्ट। कैसा इफेक्ट शो करते हैं, प्लस आई इफेक्ट, ठीक है। यहाँ पर कितने प्लस आई हैं, ये वाला ग्रुप भी प्लस आई इफेक्ट शो कर रहा है, ये वाला ग्रुप भी प्लस आई कर रहा है, कि ये इसको इलेक्ट्रॉन्स दे रहा है।
स्टेबिलिटी प्रदान करने के लिए, स्टेबिलिटी देने के लिए, तो ये भी क्या कर रहा है, प्लस आई। तो जिसके अंदर ज्यादा प्लस आई होगा वो ज्यादा स्टेबल होगा, तो थ्री डिग्री वो, फिर टू डिग्री, फिर वन डिग्री, फिर मिथाइल ग्रुप होगा। इस चीज का ध्यान दीजिएगा। साथ ही साथ एक छोटी सी चीज है, एनर्जी जो होती है ना स्टूडेंट्स, वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है स्टेबिलिटी के। इस चीज का भी आप ध्यान रखिएगा। जितना ज्यादा कोई कंपाउंड स्टेबल होगा ना उसकी एनर्जी उतनी ही कम होगी, जितना ज्यादा कोई कंपाउंड स्टेबल होगा ना उतनी ही उसकी एनर्जी क्या होगी, आ, कम होगी। अब देखो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन देने का मतलब क्या हुआ, अब आपको मैंने ये सिखा दिया है, एरोज यूज मैंने आपको करवाया था ना क्वेश्चन, हाँ जी ये देखो यहाँ करवाया था ना मैंने, ये देखो एरोज ये वाली यहाँ यूज करवाई थी, तो आप समझ रहे हो ना इसको इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं, दे रहे हैं, तो वही चीज हमने यहाँ पर करी, वही चीज हमने यहाँ पर करी, वही चीज हमने यहाँ पर शो करी, ठीक है जी। अब ना एक और चीज, एक और चीज, इसकी स्टेबिलिटी का ऑर्डर आपसे और भी पूछा जा सकता है। स्टेबिलिटी ना Carbocation की, stability of carbocation is directly dependent on, मैंने अभी आपको बोला ना जिसका प्लस आई ज्यादा उसकी स्टेबिलिटी ज्यादा, तो stability is directly dependent on plus I as well as directly dependent on plus M. अभी आपको बताऊंगी एम जो हमारा मीजोमेरिक इफेक्ट है वो क्या चीज़ है वो समझाऊंगी। तो जब भी Carbocation की स्टेबिलिटी देखनी है तो जिसमें प्लस आई ज्यादा वो ज्यादा स्टेबल होगा, या जिसमें प्लस एम ज्यादा वो ज्यादा स्टेबल। और इनवर्सली किसके होगी, माइनस आई के, and inversely to minus M, and inversely to minus M. हो जाएगा ये, हो जाएगा ये। अच्छा Carbocation का तो समझ आ गया। मान लो अगर कार्बोअनायन दे दिया जाए, एक और शीट ऊपर से ले, नीचे से ले आते हैं, टेंशन ना लो, आगे छोटे छोटे टॉपिक्स हैं, कहीं आप लोग इस शीट्स को साइड पे देख करो अरे इतना बड़ा है, नहीं इतना नहीं पड़ा है, टेंशन ना लो। कार्बोएनाइन के अंदर क्या होता है, देखो कार्बोएनाइन के अंदर ऑर्डर ना उल्टा हो जाता है। कार्बोएनाइन में जो हमारा मिथाइल है वो ज्यादा स्टेबल होगा, फिर वन डिग्री ज्यादा स्टेबल होगा, फिर टू डिग्री, फिर थ्री डिग्री, जस्ट ऑपोजिट हो जाता है। क्यों? क्योंकि जो स्टेबिलिटी होती है ना कार्ब अनाइन की, अनाइन का मतलब कार्बन पे जब नेगेटिव चार्ज आ रहा है, Carbocation मतलब कार्बन पे जब पॉजिटिव आ रहा है, तो जो स्टेबिलिटी है कार्ब अनाइन की स्टूडेंट्स वो डायरेक्टली प्रोपोर्शन होती है माइनस आई के और माइनस एम के, ठीक है। जो इलेक्ट्रॉन्स लेते हैं, माइनस आई मतलब जो इलेक्ट्रॉन लेते हैं, प्लस प्लस आई जो इलेक्ट्रॉन देते हैं, है ना, और ये इन्वर्सली प्रोपोर्शन होता है प्लस आई और प्लस एम के। तो ये ऑर्डर्स आपको छोटे छोटे पता होने चाहिए जस्ट फॉर जनरल नॉलेज सीख। जब जहां पर यूज होगा मैं दोबारा आपको एक्सप्लेन करूंगी, तो अगर किसी को नहीं समझ आ रहा ना घबराइएगा मत, ठीक है जी। चलिए अब एप्लीकेशंस देख लीजिए इंडक्टिव इफेक्ट की, जस्ट आप ऊपर ऊपर से पढ़ा पता होना चाहिए क्या क्या हो सकती है। पहली एप्लीकेशन है एसिडिक और बेसिक स्ट्रेंथ बताता है डिफरेंट ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की, ठीक है, और बेसिस को भी हम एक्सप्लेन करते हैं इस इफेक्ट से, ठीक है। सेकंड है स्टेबिलिटी ऑफ Carbocation और कार्बोनाइन की स्टेबिलिटी जो कि मैंने आपको बताया वो बताता है। फिर ये रिएक्टिविटी बताता है एल्काइल हेलाइड की, तो अभी हम एल्काइल हेलाइड वाला चैप्टर यानी कि Haloalkane Haloarene पढ़ेंगे ना, तो वहां रिएक्टिविटी के बारे में भी हमें ये इंडिकेट करेगा।
लास्ट चीज, ये डाइपोल मोमेंट, बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट के बारे में भी हमें बहुत कुछ बताता है। ठीक है जी, हो जाएगा ये, चलो ग्रेट। अब स्टूडेंट्स इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट पे चलने से पहले एक छोटी सी चीज़ आपको कहना चाहूंगी, जो भी बच्चे थोड़ा बहुत भी ऐसा फील कर रहे हैं अभी नहीं नहीं अरे मुश्किल लग रहा है, तो मैं उनको एक चीज़ बताऊं, हौसले भी किसी हकीम से कम नहीं होते, हौसले भी किसी हकीम से कम नहीं होते, हर तकलीफ में ताकत की तरह, दवा की तरह काम करते हैं। ठीक है जी, तो इस जो मैं आपको हौसला देती जा रही हूँ ना, इसको एज अ ताकत यूज करो, इसको एज अ मेडिसिन यूज करो और अपने आप को एनर्जी दो स्टूडेंट्स, ठीक है, अपने आप को एनर्जी दो। चलिए अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट को, जिसको हम ई इफेक्ट भी कहते हैं। अब देखो इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट के अंदर हम क्या देखते हैं, मैंने आपको पहले ही बताया था जब मैं Electron displacement इफेक्ट लिख रही थी, इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट एक तरह का टेम्परेरी इफेक्ट होता है, जो कब होगा, जो जो सिर्फ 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 और सिर्फ तभी होगा जब Attacking रिएजेंट आएगा। जब Attacking रिएजेंट हट जाएगा तो ये वहां पर एक्ट नहीं करेगा। एक्सप्लेन करती हूँ आपको इसकी सारी कहानी। वो कहता है it is a temporary effect which operates in the organic compound having multiple bond. अभी कहाँ देखे जाते हैं आइडेंटिफाई करने के लिए, ये उन जगह में देखे जाते हैं जहां मल्टीपल बॉन्ड देखने को मिलेंगे। सिर्फ डेफिनेशन और बस आपको एक रिएक्शन पता होनी चाहिए और इसमें कुछ नहीं समझना, ठीक है। जहां कुछ समझना है वहां मैं लिखवा रही हूँ, जहां नहीं समझना वहां सिर्फ अंडरलाइन करो, सिर्फ समझो। यहाँ पर उसने बोला टेम्परेरी इफेक्ट होता है, जब तक Attacking रिएजेंट आएगा तब तक ये इफेक्ट रहेगा, वरना ये नहीं रहेगा। दूसरी चीज यहाँ पर ये कहाँ पर होता है, जिनमें मल्टीपल बॉन्ड होते हैं, जैसे डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड हो गया, या फिर under the influence of other attacking outside attacking species. जब तक किसके इन्फ्लुएंस तक, बाहर की कोई स्पीशीज, बाहर का कोई Attacking रिएजेंट आएगा तभी इसका इन्फ्लुएंस रहेगा, वरना नहीं रहेगा, तभी तक ये इफेक्ट वैलिड होगा, उसके बाद इफेक्ट वैलिड नहीं होगा अगर आपने इसको हटा लिया तो। As a result, one pi electron pair of the multiple bonds get completely transferred to one of the bonded atom, which is usually uh, more electronegative. अब इस लाइन को समझाने के लिए uh, आपके सामने प्लस ई और माइनस ई इफेक्ट है, समझाती हूँ वो क्या कह रहा है। वो यहाँ पर ये बेसिकली बोलता है, ये जो आपका पाई इलेक्ट्रॉन है ना, सिग्मा बॉन्ड और पाई बॉन्ड है, जो पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स है ना, वो यहाँ पर इसको ब्रेक कर देता है और सिंगल बॉन्ड बना देता है। लास्ट लाइन दोबारा पढ़े, देखिए वो कहता है as a result one pi electron pair, जो पेयर है इलेक्ट्रॉन का जो पाई बॉन्ड पर है, ठीक है, मल्टीपल बॉन्ड के, वो ट्रांसफर हो जाते हैं to one of the bonded atom which is usually more electronegative. ये देखो, ये इसकी तरफ ट्रांसफर हो रहे हैं, इस कार्बन की तरफ जो कि ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो यहाँ पर ट्रांसफर हो जाता है, ठीक है, मल्टीपल बॉन्ड से वो सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो जाता है। अब देखो क्या है plus E effect, if the pi electron pair of the multiple bond is transfer to the atom to which to which is attacking reagents get attached, जहां पर Attacking रिएजेंट आकर के अटैच हो रहा है, अगर वो उसी पर जाकर के अटैक कर रहा है तो वो हमारा इफेक्ट क्या होगा, प्लस ई इफेक्ट कहलाएगा।
ठीक है, तो वो क्या कहलाएगा, प्लस ई इफेक्ट कहलाएगा। ये इसका एग्जाम्पल है, बस सिर्फ आपको डेफिनेशन पता होनी चाहिए, दैट्स इट। ऐसे ही आता है minus E effect. Minus E effect क्या कहता है, in this case pi electron pair of the multiple bond is transferred away from the atom which gets linked to the attacking reagent. मान लो आपका Attacking Reagent यहाँ CN है, ये CN इस कार्बन पे आकर के जुड़ रहा है, तो ये डबल बॉन्ड ना इस कार्बन पे नहीं टूटेगा, दूसरे एटम पे टूटेगा या ऑक्सीजन पे टूटेगा। अगर तो वो सेम एटम पे टूटता है तो वो प्लस ई इफेक्ट दिखाता है। अगर तो ये देखो, जैसे अब ये H पॉजिटिव है, ये इस कार्बन पे जाके जुड़ के CH3 बना रहा है, तो ये पाई बॉन्ड भी इस पे आकर के टूट रहा है। अगर वो सेम पर टूट रहा है तो प्लस ई होगा, अगर वो उसके ऑपोजिट वाले एटम पे जाकर के, अ, डबल बॉन्ड ब्रेक हो रहा है तो वो माइनस ई इफेक्ट होगा। क्लियर हुआ? चलो जी, ये तो था आपका इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट। अब आता है हमारा रेजोनेंस और मीजोमेरिक, जो कि बहुत ही सिंपल है, जो कि आपको छोटी सी एक आम भाषा में समझा दूंगी, एक एग्जाम्पल से समझ आ जाएगा। रेजोनेंस या मीजोमेरिक इफेक्ट क्या होता है, ये बेसिकली देखा जाता है कॉन्जुगेटेड सिस्टम के अंदर। इसकी डेफिनेशन क्या होती है रेजोनेंस की? रेजोनेंस की क्या डेफिनेशन होती है? The delocalization, the delocalization of pi electrons in the conjugated system, the delocalization of pi electrons in the conjugated system. आप कहोगे मैम ये कॉन्जुगेटेड सिस्टम क्या होता है, जहां पर आपको ऑल्टरनेटिव पोजीशन पर डबल बॉन्ड देखने को मिलते हैं। अभी तक के लिए इतना समझो, कॉन्जुगेटेड सिस्टम की भी फर्दर टाइप्स होती हैं, लेकिन हमें जितना जरूरी है उतना बता रही हूँ। आपने बेंजीन का स्ट्रक्चर देखा होगा, आप इसका स्ट्रक्चर ऐसे क्यों बनाते हो? गलत है ये स्ट्रक्चर। अरे मैम अभी तक यही बनाते थे, क्यों गलत है बताऊं? एक चीज देखो, खुद सोचना, दिमाग लगाना। कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड की बॉन्ड लेंथ कितनी होती है? जब कार्बन कार्बन में सिंगल बॉन्ड होता है ना स्टूडेंट्स, उसकी बॉन्ड लेंथ होती है 1.54 आर्मस्ट्रॉन्ग। कोई बच्चा दिमाग नहीं लगाते, अब दिमाग लगवा रही हूँ। देखो, जब कार्बन कार्बन में सिंगल बॉन्ड होता है बॉन्ड लेंथ होती है 1.54 आर्मस्ट्रॉन्ग। अच्छा, जब कार्बन कार्बन में डबल बॉन्ड होता है तो बॉन्ड लेंथ होती है 1.34 आर्मस्ट्रॉन्ग। मतलब कि डबल बॉन्ड की बॉन्ड लेंथ कम होती है सिंगल बॉन्ड से। हाँ चलो बना के देखें। अगर मान लो पहला सिंगल बॉन्ड बड़ा होगा, फिर डबल बॉन्ड दिखाना है छोटा बना दो, फिर सिंगल बॉन्ड बड़ी लेंथ होगी, ठीक है, फिर डबल बॉन्ड बनाना है छोटा बना दो, फिर सिंगल बॉन्ड बड़ा होगा, फिर डबल बॉन्ड बनाना है छोटा बना दो। अरे ये तो कुछ और बन गया, ये तो वैसे बनाते थे। तो मैम मतलब ये स्ट्रक्चर कैसे, क्या हो रहा है, वो सही है या ये सही है? बताओ। बताती हूँ, समझाऊंगी तो बताऊंगी और फिर बताऊंगी वो सही है ये सही है। देखो ये होना ऐसा चाहिए था पर ये होता ऐसा है, क्यों? क्यों? कभी दिमाग लगाया? नहीं लगाया। अरे हमने इतना ध्यान ही नहीं दिया मैम भी उसमें सिंगल बॉन्ड में ये बॉन्ड लेंथ होती है, डबल में ही होती है, तो ऐसा बनना चाहिए था। हमने ध्यान दिया होता तो बात दिख आती है ना। अब ध्यान दे रहे हो, अब पता चल रहा है, अब पता चल रहा है भी ऐसा दिखना चाहिए था पर ऐसा क्यों दिखता है, क्या रीजन है?
क्योंकि यहाँ है कॉन्जुगेटेड सिस्टम और उसमें हो रही है डीलोकलाइजेशन, जिसकी वजह से ऐसा दिखेगा वैसा नहीं दिखेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ क्या हो रही है, डीलोकलाइजेशन हो रही है पाई इलेक्ट्रॉन्स की इन द कॉन्जुगेटेड सिस्टम। ठीक है, इसमें थोड़ी सिग्मा बॉन्ड बोल बैठी थी ना, पाई बॉन्ड बोला था, पाई इलेक्ट्रॉन्स की कॉन्जुगेशन होती है डीलोकलाइजेशन। डीलोकलाइजेशन का मतलब फिर से बता देती हूँ, इसका मतलब होता है movement from one place to another. Clear हुआ? अब कैसे मैम, कैसे होता है, देखो मैं आपको बताती हूँ क्या होता है, क्या होता है डीलोकलाइजेशन का मतलब। देखो बेंजीन रिंग ना यूजुअली, मान लो अगर मैं ये पहला एग्जांपल लेती हूँ, डीलोकलाइजेशन का मतलब क्या होता है, मूवमेंट। ये जैसे पाई, पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स है वो यहाँ मूव कर जाते हैं, ये यहाँ मूव करते हैं, ये यहाँ मूव करते हैं। तो यहाँ से, यहाँ से हमें कुछ इस तरह का मैम स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा। जब ये इलेक्ट्रॉन्स यहाँ आ गए तो बॉन्ड यहाँ बन जाएगा, जब ये बॉन्ड यहाँ आ गए तो यहाँ बॉन्ड बन जाएगा, जब ये इलेक्ट्रॉन्स यहाँ चले गए तो यहाँ बॉन्ड बन जाएगा। ये एक दूसरे के क्या होते हैं मैम, ये एक दूसरे के होते हैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स। क्या होते हैं ये एक दूसरे के मैम, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स होते हैं एक दूसरे के। जी हाँ बिल्कुल सही। और ये एरो, अब एक नई एरो आ गई, ये एरो यूज की जाती है रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर के लिए, समझे। सिंगल एरो का मतलब क्या होता है पता चल गया, अब डबल एरो का मतलब भी पता चल गया ना, जब ऐसे हो इसका मतलब होता है रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर भी। इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं। अब जब हम, मैंने इन दोनों को कंबाइन करके लिखना है, मैंने इन दोनों को कंबाइन करके लिखना है तो कैसे लिखूंगी देखना ध्यान से। जब मैंने इन दोनों को कंबाइन करके लिखना है, पहले डबल बॉन्ड कहाँ था, यहाँ था, डॉटेड से शो करते हैं। अच्छा अब डबल बॉन्ड यहाँ आ गया, पहले डबल बॉन्ड यहाँ था, अब ये डबल बॉन्ड यहाँ आ गया, पहले डबल बॉन्ड यहाँ था, अब ये डबल बॉन्ड यहाँ आ गया। इसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं रेजोनेंस हाइब्रिड। क्या कहते हैं मैम, रेजोनेंस हाइब्रिड कहते हैं। क्या कहते हैं, रेजोनेंस हाइब्रिड कहते हैं, समझे। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, जब ये दोनों के अंदर हमें एक से ज्यादा स्ट्रक्चर देखने को मिलते हैं, जब एक स्ट्रक्चर प्रॉपर्टी एक्सप्लेन नहीं कर पाता और उसकी वजह से हमें और स्ट्रक्चर बनाने पड़ते हैं, तो वो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर होते हैं, और उनको अगर हमने कंबाइन करके कभी लिखना हो तो वो रेजोनेंस हाइब्रिड बनता है। और रेजोनेंस हाइब्रिड में सभी बॉन्ड लेंथ इक्वल हो जाती है, इस वजह से ये स्ट्रक्चर ऐसे होता है, ना कि ऐसे। सिर्फ डीलोकलाइजेशन की वजह से उनकी बॉन्ड लेंथ इक्वल हो जाती है, तो अब वो ऐसे देखने को मिलता है, ना कि ऐसे, समझे। रेजोनेंस को समझ लिए हो, अब मीसोमेरिक इफेक्ट बताऊं। चलो, sometimes all the properties of a certain molecule are not explained by a single structure नहीं कर पाता, तो एक से ज्यादा स्ट्रक्चर बनाने पड़ते हैं। Therefore, to explain the properties, uh, uh, more than this one structure are depicted, but these are imaginary. अभी imaginary structures होते हैं। The actual structure of molecule is in between the structures. The structures drawn to explain the properties are called resonating या canonical या contributing structure भी कहते हैं, और actual structure को resonance hybrid कहते हैं, समझे। अब मैं ना आपको सिंपल भाषा में रेजोनेंस इफेक्ट और मीसोमेरिक इफेक्ट पहले यहाँ बता देती हूँ, डिफरेंस क्या है। मैंने आपको एक केस देती हूँ, मान लो आपके पास ना एक ही केस है।
ठीक है, अब इस केस में मैं बोलती हूँ इसके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनाओ। आप क्या करोगे मैं आपको बताती हूँ। हमेशा जब भी रेजोनेंस कर रहे हो ना तो ज्यादा इलेक्ट्रॉन से कम इलेक्ट्रॉन्स की तरफ आपने जाना है। अब देखो इस, इस डबल बॉन्ड में क्या है, ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स है, सिंपल सी कहानी है। इस डबल बॉन्ड में क्या है, ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स है, इस डबल में क्या है, इलेक्ट्रॉन्स है। तो यहाँ क्या होगा, देखो जब ये इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर ब्रेक करेंगे तो यहाँ पर क्या बनेगा, डबल बॉन्ड बनेगा, है ना। अब ये कार्बन क्या है, पांच बॉन्ड तो नहीं बना सकता, तो ये भी हमारा क्या है, ये भी यहाँ पे ब्रेक करेगा, ज्यादा से कम की तरफ, ज्यादा इलेक्ट्रॉन से कम की तरफ, ज्यादा इलेक्ट्रॉन से कम की तरफ। अब क्या होगा, ये ऐसे है, जब ये पाई बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा तो यहाँ डबल बॉन्ड आ जाएगा। अब ये कार्बन से इलेक्ट्रॉन्स चले गए, देखो यहाँ पे भी कार्बन है, यहाँ कार्बन कार्बन, इन कार्बन में डबल बॉन्ड था, ये अब डबल बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा, ये कार्बन तो कॉमन ही है ना, लेकिन इस कार्बन से इलेक्ट्रॉन चले गए तो ये क्या होगा, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, तो यहाँ क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज। अब यहाँ डबल बॉन्ड आ गया, आ गया। अच्छा, अब ये कार्बन पांच बॉन्ड नहीं बनाएगा, इसलिए ये इस बॉन्ड को ब्रेक करेगा। जब भी इस बॉन्ड को ब्रेक करेगा तो ये जो दो इलेक्ट्रॉन्स है वो यहाँ चले जाएंगे, तो यहाँ क्या आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज। अब आप कहोगे इस पे भी पॉजिटिव आएगा, नहीं, क्योंकि यहाँ पर ये डबल बॉन्ड तो आ गया ना इन दोनों के बीच में, तो उसने बॉन्ड ने तो इलेक्ट्रॉन्स मिल गए उसको, तो सिर्फ ये यहाँ पर जाएगा और यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन्स गए तो नेगेटिव। ये क्या इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है। अब मुझे एक और कहानी बताओ, ये तो रेजोनेंस हो गई, ये तो क्या हो गई, रेजोनेंस हो गई। अब रेजोनेंस को ना आप एक और तरीके से कर सकते हो, इसी स्ट्रक्चर को आप और कैसे कर सकते हो उसको भी लिखते हैं। देखना, मैं इसी स्ट्रक्चर को, इसी स्ट्रक्चर को स्टूडेंट्स इस तरह से शो कर सकती हूँ भी, इस बार मैं इधर ब्रेक करवाऊं और सॉरी एरो नहीं मैंने ठीक लगाई, इस बार मैं इसको ऐसे ब्रेक करवाऊं, करवा सकते हो मैम, इस डायरेक्शन में करवा दो, एक ही बात है। अच्छा चलो हम इस डायरेक्शन में अगर करवाते हैं, अगर हम इस डायरेक्शन में इसकी ब्रेकेज करवाते हैं तो क्या होगा, यहाँ पर नेगेटिव आ जाएगा, यहाँ डबल बॉन्ड, यहाँ पॉजिटिव। मतलब ये क्या है, बाई डायरेक्शनल है, इस डायरेक्शन में भी हो सकता है, इस डायरेक्शन में भी हो सकता है। रेजोनेंस क्या है, रेजोनेंस है bi directional in nature. Resonance क्या है, बाई डायरेक्शनल इन नेचर है। अब समझना मीजोमेरिक को। मीजोमेरिक क्या होता है भी, अगर हम उस स्ट्रक्चर के अंदर कोई ऐसा ग्रुप लगा दें जिसकी वजह से वो एक ही डायरेक्शन में मूवमेंट हो, यहाँ पर अभी इस डायरेक्शन में भी हो सकती है, इसमें भी हो सकती है। मीजोमेरिक का मतलब अगर एक ही डायरेक्शन में मूवमेंट हो जाए तो वो हमारा क्या होगा, मीजोमेरिक इफेक्ट होगा। मतलब डीलोकलाइजेशन हो रही है पर एक डायरेक्शन में हो रही है। जैसे, जैसे इसका एग्जाम्पल भी लेते हैं समझने के लिए। मैंने अब पता क्या किया, मैंने यहाँ पर जो ग्रुप लगाया है ना, ये ग्रुप है, मैंने ये एक्स्ट्रा ग्रुप लगा दिया इस स्ट्रक्चर के अंदर ताकि एक डायरेक्शन में मूवमेंट हो। अब देखना मूवमेंट कहाँ से कहाँ होगी, हमें पता है यहाँ कार्बन है और ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कार्बन के मुताबिक क्या होती है, कार्बन के मुताबिक ज्यादा होती है। तो बहुत ही सिंपल सी चीज है, ये जो पाई बॉन्ड है ना ये यहाँ ब्रेक करेगा। क्या होगा, क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा तो इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करेगा, तो ये पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन पर जाएंगे। कार्बन क्या हो गया, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, तो ये पाई बॉन्ड यहाँ ब्रेक हो जाएगा ताकि कार्बन को इलेक्ट्रॉन मिल जाए। जब ये पाई बॉन्ड यहाँ ब्रेक होगा तो ये क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, इसीलिए ये पाई बॉन्ड यहाँ ब्रेक कर जाएगा। आप देखो ये इस डायरेक्शन में शुरू हो गया, मतलब ये क्या हो गया, ये यूनी डायरेक्शनल हो गया। ये क्या हो गया, यूनी डायरेक्शनल हो गया इन नेचर में।
मैंने देखो क्या बोला, ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है तो पाई इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन के पास गए, कार्बन क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, तो डबल बॉन्ड वहां ब्रेक करेगा उसको सेटिस्फाई करने के लिए। अब यहाँ पर ये डबल बॉन्ड यहाँ आएगा इस कार्बन को सेटिस्फाई करने के लिए, क्योंकि इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो गया, पाई बॉन्ड जो चला गया, तो ये इसकी वजह से क्या हो गया, यूनिडायरेक्शनल। जब हमने ग्रुप लगा दिया, नहीं लगाते थे तो ऐसे भी हो सकता था, ऐसे भी हो सकता था। तो ये डिफरेंस है मीजोमेरिक और रेजोनेंस में, समझ लोगे। तो ये आपको इफेक्ट के बारे में लिखा है और ये उसकी टाइप्स होती हैं, प्लस आर या plus M effect, minus R या माइनस एम इफेक्ट। पॉज करके पहले इसको लिख लो फटाफट से, फटाफट से लिख लीजिए। लिख लिया, चलो अब देखो आता है प्लस आर या प्लस एम इफेक्ट के एग्जाम्पल्स हैं। अच्छा अब देखो प्लस आर या प्लस एम इफेक्ट को हम कहते हैं इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, बस इतना समझो जो इलेक्ट्रॉन को डोनेट करते हैं, ठीक है। ये उसके उसने एग्जाम्पल आपको देनी है, वो प्लस आर प्लस एम होंगे। और जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है, जो इलेक्ट्रॉन को खींचेंगे वो माइनस आर और माइनस एम कहलाएंगे। ये उसके एग्जाम्पल्स है। बस आपको एग्जाम्पल्स एक बार रीड करने हैं, याद नहीं करने, क्योंकि हम एक जनरल नॉलेज ले रहे हैं भी इफेक्ट्स कौन से कौन से होते हैं। अब स्टूडेंट्स हमारे पास आता है लास्ट काइंड ऑफ इफेक्ट, जिसे कहा जाता है हाइपर कंजुगेशन। अब हाइपर कंजुगेशन का, हाइपर कंजुगेशन का ये चाहे तो आप रीड कर लेना, लेकिन जो आपको इसमें रिक्वायर्ड है वो मैं पहले समझा देती हूँ। ये आप रीडिंग के लिए ही है, जस्ट टू रीड है, जस्ट टू रीड है यहाँ पर लिखा गया, आप रीड कर लेना। मतलब मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ, पहले इसको आप नोट कर लीजिए, रीड कर लेना, सिर्फ रीडिंग के लिए, इसमें से एज सच कोई इतनी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन नहीं है, मैं भी आपको मतलब समझाती हूँ। <clears throat> हाँ जी, तो यहाँ लिखेंगे अब हम hyperconjugation, last effect, hyperconjugation. Hyperconjugation क्या होता है स्टूडेंट्स? देखो रेजोनेंस में क्या होता था, डीलोकलाइजेशन ऑफ पाई इलेक्ट्रॉन्स, यहाँ होती है डीलोकलाइजेशन ऑफ सिग्मा बॉन्ड या sigma electron, delocalisation of sigma bond electrons. जब डीलोकलाइजेशन होती है सिग्मा बॉन्ड इलेक्ट्रॉन्स की तो उस प्रोसेस को हाइपर कंजुगेशन कहा जाता है। कैसे मैम समझाइए हमें, हमें समझना है इस चीज को। बहुत सिंपल है। देखो जब मेरे, मैं रेजोनेंस से कंपेयर करती हूँ तो रेजोनेंस में अभी मैंने ये वाला एग्जाम्पल लिया था, रेजोनेंस में मैंने अभी ये एग्जाम्पल लिया था ना, यहाँ पर मूवमेंट होगी, यहाँ पर मूवमेंट होगी, तो एक्चुअल में हमें ये कैसे देखने को मिलेगा, यहाँ पॉजिटिव आ गया, यहाँ नेगेटिव आ गया, यहाँ डबल बॉन्ड आ गया, है ना। और अगर हम इसको दूसरी डायरेक्शन में करते थे तो दूसरी डायरेक्शन में यहाँ पर नेगेटिव आ गया और यहाँ पॉजिटिव आ गया। अच्छा, इसका रेजोनेंस हाइब्रिड बनाओगे जैसे बेंजीन का बनाया था, बहुत सिंपल है, पहले ऐसे लिख दो। अब पहले डबल बॉन्ड यहाँ था, डॉटेड से दिखाओ, बाद में यहाँ आ गया। अब फिर देखो यहाँ था पहले, तो इस तरह से ये इसका क्या रेजोनेंस हाइब्रिड है ना, ये रेजोनेंस में पड़ा था मैम। अब हाइपर कंजुगेशन समझाइए, हाइपर कंजुगेशन क्या होता है। हाइपर कंजुगेशन में सिग्मा बॉन्ड की क्या होगी, डीलोकलाइजेशन होगी, और यहाँ पर ना आपका सारा रोल अल्फा हाइड्रोजन का है। अभी बताती हूँ मैं क्या बोल रही हूँ, ये क्या नया वर्ड है, बहुत सिंपल है। देखो अगर मान लो मैं आपको कोई ऐसा केस दे देती हूँ।
C H double bond C H two और यहाँ है सी एच थ्री। मैं आपको पूछती हूँ क्या यहाँ पर रेजोनेंस होगी? अब आप में से कई बच्चे कहेंगे हाँ हो जाएगी ना मैम, बस इस पाई इलेक्ट्रॉन्स है तो ज्यादा से कम की तरफ जाना है, इसको यहाँ तोड़ दो। अरे नहीं, ये कॉन्जुगेटेड सिस्टम नहीं है। कॉन्जुगेटेड सिस्टम में क्या होता है, या तो एक बॉन्ड के बाद सिंगल फिर डबल आ रहा है, फिर सिंगल फिर डबल आ रहा है, conjugation double single double single, या ऐसे हो रहा है, या फिर डबल के बाद एक पॉजिटिवली चार्ज स्पीशीज आ रही है, ऐसा भी हो सकता है। डबल के बाद एक नेगेटिवली चार्ज स्पीशीज आ रही है, लोन पेयर आ रहा है, ऐसा भी हो सकता है। लेकिन यहाँ पे डबल के बाद तो कुछ भी नहीं है, तो ये कॉन्जुगेटेड सिस्टम नहीं है। तो यहाँ क्या होता है, ये जो कार्बन है ना, जो इस डबली बॉन्डेड कार्बन से जुड़ा है, देखो ये क्या है, डबल बॉन्ड वाला कार्बन है, है ना, ये क्या है, ये sp2 hybridized है, ये भी क्या है, sp2 hybridized है, क्योंकि एक बॉन्ड ये रहा, एक हाइड्रोजन साथ एक ये रहा, तीन बॉन्ड है, ये sp2 hybridized है, ये भी sp2, sp2 hybridized, hybridized के साथ जो भी sp3 hybridized carbon atom होगा, ध्यान से सुनना, sp2 hybridized के साथ जो भी sp3 hybridized carbon atom होगा वो अपने हाइड्रोजन के साथ जो बॉन्ड है उसको ब्रेक कर लेगा। अब हमें पता है कार्बन हाइड्रोजन के कंपैरेटिवली थोड़ा सा इलेक्ट्रोनेगेटिव ज्यादा होता है, तो ये इस बॉन्ड को ब्रेक कर लेगा और इलेक्ट्रॉन्स अपने पास ले आएगा। यहां से हमें कैसे देखने को मिलेगा, देखो ये कार्बन है, ये हाइड्रोजन, बेचारे के इलेक्ट्रॉन्स ले लिए, तो ये क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, पॉजिटिव चार्ज आ गया। कार्बन पे कैसे चार्ज आ गया, नेगेटिव आ गया। यहाँ क्या आ गया, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, और यहाँ ये बॉन्ड बना हुआ है C H double bond C H two के साथ, ऐसा हो गया। अब ये जो हाइड्रोजन एच पॉजिटिव है ना, ये इसके बेचारे के एरिया में ही रहता है, ये इसकी विसिनिटी, विसिनिटी में ही रहता है, दूर नहीं जाता है। होगा क्या यहाँ, अब इसने क्या किया, इस कार्बन ने अपनी कुर्बानी दे दी हाइड्रोजन की, ताकि एक स्टेबल कंपाउंड बन सके, ताकि कॉन्जुगेशन आ सके। अब यहाँ क्या आ गई, ये कॉन्जुगेटेड सिस्टम बन गया, डबल बॉन्ड सिंगल फिर उस पर नेगेटिव, पहले ऐसा कुछ भी नहीं था, ये कॉन्जुगेटेड सिस्टम बन गया। तो अब यहाँ क्या होगा, अरे यहाँ क्या होगा, अरे यहाँ बहुत सिंपल सी चीज होगी, ये जो हमारे इलेक्ट्रॉन्स है ना, ये ओपन होते हैं, ये बंदे हुए इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो इसकी मूवमेंट इधर होएगी। आप में से कई बच्चे पता है क्या बोलेंगे, आप में से कई बच्चे बोलेंगे मैम अब इस डबल बॉन्ड को यहाँ तोड़ दो, इसको आगे तोड़ दो। नहीं, ये जो लोन पेयर है ना, ये ओपन में होता है, तो पहले इसकी मूवमेंट होती है, जब ये इधर मूव करेगा तो ये डबल बॉन्ड इस कार्बन पे ब्रेक करेगा। हमें देखना है यहाँ से क्या मिलेगा, जब ये डबल बॉन्ड यहाँ आया तो इनमें दोनों में डबल बॉन्ड आ जाएगा, और ये सिंगल बॉन्ड इस कार्बन पे चला गया, सॉरी ये डबल बॉन्ड इस कार्बन पे चला गया इलेक्ट्रॉन लेके, तो इस पे इलेक्ट्रॉन्स चले गए, ये कुछ इस तरह से होगा, और इसके साथ क्या लगा होगा, H2 लगा होगा। तो ये क्या हो गया, इसका स्ट्रक्चर हो गया। मतलब कि कार्बन अगर अपनी कुर्बानी दे देता है सिग्मा बॉन्ड की, सिंगल बॉन्ड की, हाइड्रोजन से बॉन्ड ब्रेक कर लेता है ताकि एक स्टेबल कंपाउंड बन सके, उसे Hyperconjucation कहते हैं। अब मैंने बोला सारी कहानी अल्फा हाइड्रोजन की है, तो अल्फा हाइड्रोजन बता देती हूँ। देखो जो भी आपका sp3 hybridized carbon होगा, जो sp2 से जुड़ा है, उसके पास जितने हाइड्रोजन होंगे जो बेचारे अपनी कुर्बानी दे सकते हैं, उसे अल्फा हाइड्रोजन कहते हैं।
ठीक है जी, ठीक है जी। जिसमें जितने ज्यादा अल्फा हाइड्रोजन होंगे, मतलब जि-, जिसमें sp2 के साथ जितने कार्बन जुड़े होंगे उन पे जो हाइड्रोजन होंगे जो कुर्बानी दे सकते हैं वो ज्यादा स्टेबल होता है। More the alpha hydrogen more the hyperconjugation. समझ आई ये कहानी, हो जाएगा। चलो जी, अब एक चीज और ये हमने पढ़ लिया है बट मैं आपको फिर भी बता देती हूँ। रिएक्शन इंटरमीडिएट Carbocation कार्बोएनाइन मैंने बता दी है। कार्बन फ्री रेडिकल का इतना रोल नहीं है, जब रोल आएगा तब बता दूंगी। तो ये तीन तरह के होते हैं। अब हमने ये तो स्टडी कर लिया स्टूडेंट्स, यहीं पर हमारी GOC फिनिश होती है। अब हमारा आता है what are haloalkanes and haloarenes. पांच मिनट की डेफिनेशन है, आगे की कहानी आपने ऑलमोस्ट करी हुई है। तो what are haloalkanes and haloarenes. Halo का मतलब क्या होता है मैं आपको बता देती हूँ। हेलो का मतलब होता है हेलोजन, ठीक है। और, अ, यहाँ पर एल्केन का मतलब क्या होगा, मतलब स्ट्रेट चेन है, स्ट्रेट चेन है, ठीक है, और सिंगल बॉन्ड है। तो अगर मैं आपको बोल देती हूँ मेरे पास मान लो कोई भी आर एच है, आर एच जैसे कि जैसे मान लो सी एच फोर होता है, सी एच फोर को मैं ओपन करके लिख सकती हूँ ना सी एच थ्री एच, वही चीज है। आर का मतलब कोई भी कार्बन की चेन है। अगर इस आर एच में से मैं एक हाइड्रोजन निकाल दूं और इसकी जगह कोई भी हेलोजन डाल दूं, अगर इस आर एच में से इसको ओपन अप करके लिख दिया, जैसे C H three, C H four को ओपन अप करके लिखा सी एच थ्री एच, एक हाइड्रोजन निकाल दूं और कोई भी हेलोजन लगा दूं तो वो क्या बना देगा, आर एक्स बना देगा। मतलब कि क्या बना देगा, Haloalkane बना देगा। अब हेलो एरीन कैसे बनता है, जब आपकी बेंजीन रिंग, जैसे ये बेंजीन रिंग है, इसमें से आप एक हाइड्रोजन निकाल देते हो और एक हेलोजन जोड़ देते हो, तो ये आपका यहां से जो बनता है इसे कहा जाता है हेलो एरीन। आप कहोगे मैम ये हाइड्रोजन कहाँ से आया? अब मैंने आपको वैलेंसी पूरी करनी दिखा दी है, यहाँ पे सभी पे एक एक हाइड्रोजन होगा। आप वैलेंसी पूरी करके चाहे लगा के देख लो, जब आपने एक हाइड्रोजन को हटाया और उसकी जगह पर हेलोजन लगाया तो वो हेलो एरीन बनाएगा। किस केस में, जब आपने एरोमेटिक रिंग ली। क्लियर हुआ? तो ये डेफिनेशन थी छोटी छोटी जो आपको पता होनी चाहिए Haloalkane की, हेलो एरीन की। अब स्टूडेंट्स Classification हम करेंगे नेक्स्ट lecture में क्योंकि बहुत ज्यादा हो जाएगा। लेकिन एक चीज जो कि आपको ऑलरेडी पता है, that is IUPAC Nomenclature of haloalkanes and haloarenes. हमने IUPAC का रूल किया था, सेंटर मोस्ट पोजीशन पे क्या होता है, वर्ड रूट। वर्ड रूट की राइट हैंड साइड पर क्या होता है, प्राइमरी सफिक्स। उसकी भी राइट हैंड साइड पर क्या होता है, सेकेंडरी सफिक्स। वर्ड रूट की लेफ्ट हैंड साइड पर क्या होता है, प्राइमरी प्रीफिक्स। उसकी भी लेफ्ट हैंड साइड पर क्या होता है, सेकेंडरी प्रीफिक्स। बस ध्यान दीजिएगा, Haloalkanes के केस में सेकेंडरी प्रीफिक्स का यूज किया जाता है। अगर क्लोरीन होगा तो आप सेकेंडरी प्रीफिक्स जो यूज करोगे, जो यूज करोगे वो क्लोरो लिखोगे। अगर ब्रोमीन होगा तो आप ब्रोमो लिखोगे। अगर आयोडीन होगा तो आप आइडो लिखोगे। अगर फ्लोरीन होगा तो आप फ्लोरो लिखोगे। बस बाकी की सारी कहानी सेम है, ठीक है जी। तो Classification वाला जो टॉपिक है ना स्टूडेंट्स, Classification वाला टॉपिक हम बाद में करेंगे। अब आपके लिए एज अ होमवर्क है, एज you know Diwali है तो आपके लिए होमवर्क है, ये सारे होमवर्क आपने करके आने हैं। अब ये आपका NCERT एग्जाम्पलर के क्वेश्चन मैंने लिए हैं, तो मैं चाहती हूँ भी आपका सारा कुछ कवर हो, तो ये NCERT एग्जाम्पलर का क्वेश्चन है, ये आपने करना है, ठीक है। अब IUPAC आपको आती है, ढेर सारा होमवर्क क्वेश्चन में मिलेगा और आपको पता है हम होमवर्क क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। पिछले लेक्चर में तीन ही होमवर्क क्वेश्चंस थे, तो मैंने सोचा साथ में ही डिस्कस कर लेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। तो अब आपने सारे होमवर्क क्वेश्चंस दिल से, पूरी शिद्दत से, पूरी मेहनत से करके आने हैं, करके आने हैं। ऐसा नहीं भी नहीं नहीं कर लेंगे, दिवाली की छुट्टियां हैं, दिवाली मना ले फिर कर लेंगे, नहीं, ठीक है। क्योंकि स्टूडेंट्स एक चीज कहूं आपसे, मंजिल भी जिद्दी है, मंजिल भी जिद्दी है, रास्ते भी जिद्दी हैं, देखते हैं कल क्या होगा, क्योंकि हौसले भी जिद्दी हैं और इस जिद से ही क्वेश्चंस को करके जाना है। तो पहला क्वेश्चन है एज अ होमवर्क, बहुत सारे होमवर्क क्वेश्चंस ही दूंगी। आज हमने प्रैक्टिस ज्यादा क्वेश्चंस इसीलिए नहीं किए हैं क्योंकि मैं क्या चाहती हूँ, मैं आपको स्पून फीडिंग नहीं करना चाहती भी मैंने करा दिया आपने कर लिया, मैंने करा दिया आपने कर लिया। आज मैंने बहुत सारा टॉपिक समझाया है, वो आपके लिए बहुत बड़ा होमवर्क है। उसके अलावा ये क्वेश्चंस आपके लिए सिर्फ प्रैक्टिस है जो आज आपने पढ़ा और जो आपने पिछले लेक्चर्स में पढ़ा, ताकि आपकी रिवीजन होती रहे। क्वेश्चंस तो मैं करवा ही दूंगी नेक्स्ट लेक्चर में सॉल्व, लेकिन मैं चाहती हूँ पहले खुद से ट्राई करो, क्योंकि जब आप ट्राई करोगे ना, हो सकता है कई बच्चे कर जाएं, हो सकता है कई बच्चे गलत कर जाएं, तो हमें ना उसमें पता चलता है भी कहाँ गलती रह रही है। तो स्पून फीडिंग नहीं चलेगी यहाँ पर। यहाँ पर मैं पहले टास्क दूंगी और फिर टास्क बताऊंगी भी सही किया या गलत किया है। तो अब आपका ये टास्क है, सॉल्यूशन आपको मिलेगा नेक्स्ट लेक्चर की स्टार्टिंग में, before starting the next topic. Tension ना लो, सारे होमवर्क करवाऊंगी, जितनी बार होमवर्क क्वेश्चन दूंगी उतनी बार होमवर्क क्वेश्चन करवाऊंगी, ये मेरा प्रॉमिस है आपसे, कोई भी चीज ऐसी नहीं छोड़ूंगी। और होमवर्क क्वेश्चन देखो मैं कहाँ से लाई हूँ, NCERT एग्जाम्पलर से। NCERT भी कवर करेंगे, NCERT एग्जाम्पलर भी कवर करेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी कवर करेंगे, इंपॉर्टेंट बुक्स भी कवर करेंगे, जो भी हमसे हो पाएगा हम सब करेंगे। तो ये क्वेश्चन अभी तक आपने लिख लिया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से IUPAC है आपके लिए, इस कंपाउंड की नेमिंग करनी है। अच्छा, अगले कंपाउंड की भी नेमिंग आपने करनी है। ये सभी Haloalkane से बेस्ड कुछ क्वेश्चंस हैं। अच्छा, ये बहुत सिंपल है, ट्राई करके देखना, हल्की सी कंफ्यूजन हो सकती है but at least try once. Okay, which is the correct order of decreasing stability of the following cations, ठीक है। उसके बाद एक ये आपका है होमवर्क के लिए। Then we have covalent bond can undergo fission in two different ways. The correct representation involving a heterolytic fission of CH3Br is. अब आपको मैं बता दूं, अगर नहीं पता तो bromine is more electronegative than carbon, ठीक है, तो उस अकॉर्डिंगली आप कर सकते हो। अब आप खुद बता सकते हो। यहाँ हेट्रोलिटिक क्लीवेज बोली है, Heterolytic fission बोली है। इसका IUPAC नेम बताना है, हो जाएगा, हो जाएगा जी, हो जाएगा। चलो इसका भी IUPAC नेम बताना है। सभी Haloalkanes Haloarenes की IUPAC है, ये खुद करोगे, जनरल करवा दिया मैंने, है ना। चलो IUPAC नेम इसका भी हो जाएगा, ये भी हमारा क्या है, हेलोएरीन था। चलो अब इसका स्ट्रक्चरल फॉर्मूला बताना है, अब आप बना सकते हो, जब आप बता सकते हो तो बना भी सकते हो। चलो अच्छा, अब ये क्वेश्चन नहीं करना क्योंकि Classification पे बेस्ड है, तो मैं इसको डिलीट कर देती हूँ। जो Classification पे बेस्ड होंगे वो नहीं करना, ये भी एक बार रहने दो।
अच्छा, IUPAC नेम वाले क्वेश्चंस आपको मैं दूंगी, IUPAC नेम इसका बताना है, हो जाएगा जी मैम। कायरल मॉलिक्यूल, चलो ये करवाएं, ये तो मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था ना। अच्छा, कायरल मॉलिक्यूल वो मॉलिक्यूल होता है जिसके अंदर कोई भी एक हमारे एटम पे चार अलग ग्रुप हो। तो अगर मैं यहाँ इस कार्बन को देखूं, इस पे एक तो मिथाइल ग्रुप यहाँ सी है और यहाँ इथाइल ग्रुप दो कार्बन वाले हैं और एक Cl है, मतलब एक इस पे इथाइल है, मिथाइल है, Cl है और एक हाइड्रोजन है, चार अलग ग्रुप है, तो इसका कायरल कार्बन ये होगा, है ना। अब यहाँ पर देखें, यहाँ पर देखो इस कार्बन को देखो, एक तरफ Cl, एक तरफ ये पूरा ग्रुप प्रोपाइल वाला और एक तरफ हाइड्रोजन, एक दो तीन चार। क्या ये हमारा कायरल होगा? नहीं मैम, ये तो कायरल नहीं होगा। तो इनमें से कायरल मॉलिक्यूल कौन सा है? हमारा ये कायरल मॉलिक्यूल है, this is not our chiral molecule, is it clear? चलो अगला question, write the structural formula in the IUPAC name of two optically active halides containing five carbon atoms in each of the following molecule. ठीक है, तो ये आपको बहुत डिफरेंट बुक से क्वेश्चन मिला है, पहले इनिशियली स्टार्टिंग में NCERT एग्जाम्पलर थे, बाद में ये दूसरे क्वेश्चंस हैं। अब ये भी आपको एक डिफरेंट बुक से मिला है, इसकी भी नेमिंग करनी है। अब स्टूडेंट्स आपके आते हैं NCERT, ये आपका NCERT का क्वेश्चन है, ये आपका NCERT का I guess first या सेकंड क्वेश्चन है, तो NCERT भी लेके चलेंगे। सभी का सोल्यूशन नेक्स्ट लेक्चर में करवाऊंगी। नेमिंग देखो जितनी ज्यादा आप प्रैक्टिस करोगे ना उतना ज्यादा अच्छा होगा। और जैसे कि छुट्टियां हैं तीन दिन की हैं, जैसे भी आपकी ये टू डेज थ्री डेज है, तो मैं चाहती हूँ प्रैक्टिस करो, क्वेश्चन सॉल्व करके आओ ताकि मजा आएगा। नेक्स्ट लेक्चर में मार्क्स देंगे एक दूसरे को, चीटिंग नहीं करनी। कहीं मैं बता रही हूँ NCERT एग्जाम्पल और NCERT आप चीटिंग कर लो, ऐसा मत करना, ठीक है। यहाँ पर ये सेकंड क्वेश्चन मत करिएगा, सेकंड क्वेश्चन को क्रॉस लगा लीजिए क्योंकि हमने Classification अभी नहीं किया, ठीक है। अब इसके बाद ये भी क्वेश्चन को आप क्रॉस लगा लीजिए। अच्छा, फोर्थ क्वेश्चन आप ट्राई कर सकते हो, फोर्थ क्वेश्चन फिफ्थ क्वेश्चन करेंगे, NCERT के ही क्वेश्चंस हैं, ठीक है। वीडियो को पॉज करके नोट कर लेना, वीडियो को पॉज करके पहले इसको नोट ही कर लो, फटाफट करो, वीडियो को पॉज करके इसको नोट कर लो। <coughs> करें। Okay students, so we end our session over here. सबसे पहली चीज तो आप सभी ने संकल्प लिया हुआ है भी आप सभी मेरे साथ organic chemistry बहुत अच्छे से पूरी डेडिकेशन से कवर करेंगे। जो भी लेक्चर के अंदर करवाएंगे उसको आप आराम से सुनेंगे, समझेंगे, नहीं समझ आ रहा है तो दोबारा से रिपीट करके सुनेंगे, क्वेश्चंस को शिद्दत से सॉल्व करेंगे। जितने क्वेश्चंस मैंने आज दिए सभी आपने सॉल्व करने हैं। आपने इसके अलावा स्टूडेंट्स आपको डीपीपी मिलेगी, आपने वो भी सॉल्व करने हैं। Classification के क्वेश्चन छोड़ देना, वो हम नेक्स्ट लेक्चर में स्टार्ट कर लेंगे। नेक्स्ट लेक्चर में हम Classification और प्रिपरेशन करेंगे of haloalkanes and haloarenes. तो मुझे कमेंट सेक्शन में आपका एक प्यारा सा कमेंट जरूर चाहिए भी आज का लेक्चर आपको कैसा लगा, क्योंकि स्टूडेंट्स मैं आप सभी के कमेंट्स बहुत ही आराम से एक एक बच्चे का कमेंट देखती हूँ भी कहाँ किसको क्या डाउट आ रहा है। हो सकता है जो अभी रिसेंट कमेंट हो वो ना मैं देख पाई हूँ, उनके डाउट्स रह गए हों, पर मेरी कोशिश यही होती है मैं सबके देखूँ कमेंट्स। अब जो डाउट्स आपको पिछले लेक्चर में थे, तीन क्वेश्चंस थे, होमवर्क के लिए वो हम नेक्स्ट लेक्चर में होमवर्क क्वेश्चन के साथ ही कर लेंगे। इस लेक्चर में आप मुझे ज़रूर बताइएगा भी आपको टॉपिक कैसा लगा, समझ आया, organic chemistry की GOC जिससे सभी बच्चों को डर लगता है वो डर दूर गया या नहीं गया, बिकॉज मुझे जानना है। मुझे बहुत अच्छा लगता है जब बच्चे बताते हैं, चाहे तो पॉजिटिव कमेंट हो या नेगेटिव कमेंट हो, दे लेट मी नो अभी मैम हमने पहले इतना समझ आया था, अब थोड़ा सा और समझ आ गया, धीरे धीरे पूरी ऑर्गेनिक समझ आ जाएगी, है ना। तो इतना कहना चाहूंगी, चुनौती हमारा शौक है, चुनौती हमारा शौक है, देता है जो बड़ा सुकून। काम कौन सा हो जो कठिन ना हो, काम कौन सा हो जो कठिन ना हो, है हल करना मेरा जुनून, है ना। ठीक है, तो असंभव, असंभव इस जंग में कुछ नहीं करना, बस मेहनत करना, संकल्प करना और आगे बढ़ना, है ना। तो बस एक जुनून लेके आओ भी जो असंभव है उसको सं-, संभव हमने कर देना है, है ना। So let us meet in the next lecture. Till then keep smiling, अपनी स्माइल ऐसे ही बरकरार रखिए। Wish you a very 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 happy Diwali from my end and from PW family. So thank you so much and have a good day. Bye bye.